हरे कृष्णा। कथा सागर कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। शास्त्र शिक्षा व अनुशासन प्रदान कर हमारी रक्षा करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं, प्रेरणा देते हैं। और ये शास्त्र हमारे ऋषियों और मुनियों द्वारा रचित वे ग्रंथ हैं जिनमें मानव जाति के हितार्थ अनेक प्रकार के कर्तव्य बतलाए गए हैं और अनुचित कृत्यों का निषेध किया गया है। इस कार्यक्रम में विभिन्न वक्ता इन्हीं प्राचीन ग्रंथों जैसे रामायण, महाभारत, श्रीमद् भागवतम, भगवत गीता व चैतन्य चरितामृत इत्यादि से हमें जीवन का सार समझाती, हृदय को रोमांचित करती प्रेरणादायक कथाओं से हमारा मार्गदर्शन करेंगे। इस कार्यक्रम में वे प्रबुद्ध भक्त तथा ज्ञानी लोग आते हैं जो स्वयं जीवन के अर्थ को, मानव जीवन के मूल्य को जानकर वैदिक संस्कृति के प्रसार हेतु दृढ़ता से प्रयासरत हैं। ये सभी महानुभाव गुरु परंपरा में आते हैं जो अत्यंत स्पष्टता व सरलता से जीवन के गूढ़ प्रश्नों को सहज ही समझा देते हैं, जिन्हें देखकर आप इस अमूल्य मानव जीवन को एक नए दृष्टिकोण से देखना प्रारंभ कर सकेंगे। तो आइए श्रवण करते हैं कथा सागर। इन सब की मंत्र मुग्ध करने वाली वाक चातुरी से पूर्ण, अत्यंत सरल परंतु प्रभावी शैली में। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
तो आज हम श्रीमद् भागवत के इस महत्वपूर्ण प्रसंग पर चर्चा करने जा रहे हैं, जिसमें एक आसुर के घर में, राक्षस के घर में एक भक्त का जन्म। तो कल कई भक्तों का प्रश्न था कि गर्भ में अगर कोई है, क्योंकि कल हमने गर्भ का ज्ञान पढ़ा, कपिल भगवान के द्वारा दिया गया देवहूति माता को, तो कैसे भक्तिमय कर्म करें कि हमें गर्भ के अंदर ही भक्ति का ज्ञान प्राप्त हो जाए। तो यहां पर श्री नारद जी युधिष्ठिर महाराज को उनके प्रश्नों का उत्तर देते हुए वर्णन कर रहे हैं और कहते हैं, श्री नारद उवाच भ्रातरेवं विनिहित हारिणा क्रोडमूर्तिना हिरणाकश्यपुराजना पर्यत्यप्तारुषाशोचः। हे नारद, नारद मुनि ने कहा कि हे युधिष्ठिर, जब भगवान विष्णु ने वराह रूप धारण करके हिरणाक्ष नामक राक्षस का वध किया तो उनके भाई हिरण्यकश्यप को बहुत क्रोध आया। भगवान के दो द्वारपाल थे, जय और विजय। उन्होंने चतुष्कुमारों को वैकुंठ धाम में प्रवेश करने से रोक दिया कि तुम यहां पर नहीं जा सकते हो। भगवान के धाम में निराकारवादी जो कहता है भगवान निराकार है, भगवान निर्विशेष है, भगवान एक लाइट है, उनको प्रवेश नहीं मिलता। किसको प्रवेश मिलता है? जो साकारवादी हैं, जो कृष्ण के विग्रह की पूजा करते हैं, अन्यथा किसी को प्रवेश नहीं। चतुष्कुमारों को रोक दिया तो जय विजय नामक द्वारपालों को चतुष्कुमारों ने श्राप दे दिया, भगवान से मिलने नहीं देते हो, वैकुंठ धाम में जाने नहीं देते हो, हम तुम्हें श्राप देते हैं कि तुम राक्षस बन जाओ। तो ये जय और विजय कांप गए, बोले भगवान के धाम से भगवान कहते हैं कभी नीचे नहीं जाना पड़ता, हमको नीचे जाना पड़ेगा। ये बात सुनकर भगवान भी वहां आ गए अपने गरुड़ पे बैठ के। भगवान के गरुड़ पर जो चरणों पे तुलसी पत्र चढ़े थे, भगवान जब आए द्वार पर, वैकुंठ के सात द्वार होते हैं। अभी आएगी वैकुंठ एकादशी। दक्षिण भारत में अनेक मंदिरों में अलग अलग सात द्वार बनाए जाते हैं। बोले इन सात द्वारों से निकलो तो आपको वैकुंठ एकादशी के दिन वैकुंठ में प्रवेश करने का फल मिलेगा। श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि इस्कॉन के जितने भी मंदिर हैं वो सभी अपने आप में वैकुंठ हैं। वैकुंठ का मतलब जहां कुंठा नहीं है, किसी के मन में किसी के लिए जलन नहीं है, द्वेष नहीं है, ऐसा जो स्थान है वो वैकुंठ वैकुंठ है। और ये कैसा है? कुंठा जगत, रात दिन लड़ाई झगड़े, क्रिटिसिज्म। तो ऐसे वैकुंठ में जब गरुड़ नीचे उतरे और भगवान वहां पहुंचे, दोनों, एक चतुर कुमार है ब्रह्मा जी के मानस पुत्र, और जय और विजय उनके द्वारपाल, दोनों में लड़ाई हो गई। तो भगवान बीच में पहुंचते हैं और कहते हैं तुमने श्राप दिया है तो जय विजय कहते हैं हमें श्राप मिल गया प्रभु, हम आपसे दूर नहीं रहना चाहते। तो भगवान कहते हैं देखो अब मेरे ही भक्तों ने तुम्हें श्राप दिया है और ये मेरी ही लीला है तुम्हें इस पृथ्वी पर भेजने के लिए। तो तीन बार या तो राक्षस बन के जन्म लो या तो सात बार भक्त बन के जन्म लो, क्या मंजूर है? तो बोले प्रभु भक्त बन के सात बार दूर रहना मंजूर नहीं है, तीन बार में हम आपके पास पुनः वापिस आए तो हमें असुर बनना मंजूर है। तो जय विजय ने असुर बनना मंजूर किया। जिन जय विजय में से जय है हिरण्याक्ष और विजय है कौन? हिरण्यकश्यप। तो ये जय विजय हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यपु सतयुग में आते हैं। त्रेता युग में रावण और कुंभकर्ण, और द्वापर युग में शिशुपाल और दंतवक्र। तो इस प्रकार से ये तीन अवतार लेते हैं। इसलिए भगवान का एक नाम है, भगवान इन तीनों को मारने के लिए आते हैं, त्रियुगी। भगवान तीन युगों में प्रकट होते हैं तीन प्रकार के राक्षसों का वध करने के लिए। तो अगर तीन ही युग में भगवान प्रकट हुए तो इस कलयुग का क्या होगा? इसमें तो भगवान है ही नहीं, है कि नहीं इस कलयुग में भगवान? तो कौन से राक्षस के लिए आए? तो इस युग में भगवान को त्रियुगी नाम इसलिए दिया गया क्योंकि कलयुग में भगवान सूक्ष्म रूप में अपने छन्न अवतार में आते हैं, चैतन्य महाप्रभु के रूप में। छुपा हुआ रूप है, सिर्फ उसी को उजागर होता है जो भक्ति की प्रक्रिया में अग्रसर होता है, आगे बढ़ता है। अन्यथा हरेक को भगवान चैतन्य महाप्रभु की कृपा समझ नहीं आती है। कई लोग चैतन्य महाप्रभु को इंसान मानते, महापुरुष, महादेव, देवता, परंतु चैतन्य महाप्रभु महादेव या देवता नहीं है। श्री राधा कृष्णा नाही अन्य, श्री कृष्णा चैतन्य। राधा और कृष्ण जब एक साथ जुड़ जाते हैं, प्रश्न पूछ रहे थे कल आप, राधा और कृष्ण जब एक साथ जुड़ जाते हैं तो क्या बन जाते हैं? चैतन्य। इसीलिए राधा रानी कृष्ण की अंतरंगा शक्ति है, अंदर ही रहती हैं, और जुड़ जाते हैं तो भगवान चैतन्य के रूप में कलयुग में प्रकट होते हैं, पर सबको दिखते नहीं, क्योंकि भगवान ने कहा मेरा नाम त्रियुगी है, तीन युगों में प्रकट होकर के लीला करूंगा और एक युग में अप्रकट होकर के करूंगा, पता ही नहीं चलेगा कि मैं भक्त हूं कि भगवान हूं। भक्त के रूप में आए हैं। पंच तत्वात्मकम कृष्णम भक्त रूप स्वरूपकम भक्तवतारम भक्ताख्यम नमामि भक्तशक्तिकम। कृष्णवर्णं तुषा कृष्णं संगोपांगास्त्रपार्षदं यजन्ते ही सुमेधसा। कौन पूजा करता है? जिनकी बुद्धि सही होती है। कृष्ण वर्णम तुषा अकृष्णम। चैतन्य महाप्रभु हैं कृष्ण ही, लेकिन देखने में कैसे हैं? गोरे रंग के भगवान। राधा रानी के अंग कांति भाव को लेकर के प्रकट हुए हैं। जानना चाहते हैं कि राधा रानी को क्या आनंद मिलता है कृष्ण से प्रेम करने के लिए। कृष्ण वर्णम तुषा कृष्णम संगोपांगास्त्र पार्षदम। उनके अस्त्र शस्त्र क्या हैं? हमने बताया था कल आपको, भगवान चक्र और गदा लेते हैं असुरों को मारने के लिए, और पुष्प और शंख लेते हैं भक्तों को तारने के लिए। लेकिन चैतन्य महाप्रभु के रूप में भगवान कोई आयुध नहीं लेते हैं। भगवान अपने अस्त्र शस्त्र के रूप में अपने पार्षद नित्यानंद, अद्वैत, गदाधर और श्रीवास को लेकर के प्रकट होते हैं पंच तत्व के रूप में। और करने क्या आते हैं चैतन्य महाप्रभु अपने पार्षदों के साथ? यज्ञे संकीर्तनम प्राये यजन्ते ही सुमेधसा। यज्ञ संकीर्तन प्राय, इस कलयुग में एक ही यज्ञ सिखाने आते हैं भगवान, संकीर्तन यज्ञ। क्या है संकीर्तन यज्ञ? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो व्यक्ति पूछता है, युधिष्ठिर महाराज का प्रश्न था कि एक भक्त में और अभक्त में क्या भेद है, एक असुर में और राक्षस में और देवता में क्या भेद है? आप लोग जानना चाहते हैं कि नहीं, राक्षस में और देवता में क्या भेद है? बोले राक्षस वो होता है जिसके लंबे लंबे सींग होते हैं, बड़ी बड़ी मूछें होती हैं, रंग काला होता है, बोले वो राक्षस। जो सुंदर सा दिखता है बोले वो देवता। ऐसा नहीं है, आजकल सारे राक्षस सुंदर दिखते हैं, है कि नहीं? बड़े बड़े डॉन होते हैं, देखने में सुंदर है, लेकिन करतूत है गंदी। ऐसा व्यक्ति राक्षस प्रवृत्ति का है। तो यहां पर नारद मुनि वर्णन कर रहे हैं कि राक्षस कौन और देवता कौन, भक्त कौन और अभक्त कौन। सपत्ने घातीत शूद्र भ्राता में दयित सुहृतः पार्षिणा ग्रहणे हरिणाम समेन अपि उपधावने। भगवान असुर और देवता दोनों के लिए समान है। समो अहम सर्वभूतेषु, मैं सबके लिए बराबर हूं, लेकिन जो मेरा भजन करते हैं उनके लिए मैं थोड़ा ज्यादा हो जाता हूं, एक्स्ट्रा।
तो कौन भगवान का भक्त है? वर्णन है जो कृष्ण का भजन करता है। ध्यान से सुनिए, जो कृष्ण का भजन करता है बस वही एक भक्त कहलाने योग्य है। जो कृष्ण को छोड़कर के किसी का भी भजन करता है, जो विष्णु कृष्ण का उपासक नहीं, वो राक्षस है। आप कहेंगे ऐसा कैसे? अगर हम दुर्गा का भजन करते तो हम राक्षस हो गए। हम थोड़ी कह रहे हैं, शास्त्र में लिखा है। हिरण्यकश्यप को जब पता चला कि मेरे भाई हिरण्याक्ष को मारा गया, तो गुस्से में आकर के विष्णु का वैरी बन गया। कहा विष्णु मैं तुझे मार दूंगा। और किसकी पूजा करना चाहा? ब्रह्मा जी। तो ब्रह्मा की पूजा करने वाला असुर है। रावण ने किसकी पूजा करी? हाँ जी, शिव जी। भस्मासुर ने किसकी पूजा करी? शिव जी। कोई भक्त बताओ जिसने शिव जी की पूजा की है नाम? कोई भक्त नहीं। जबकि वैष्णव नाम यथाम शंभु, वैष्णव शंभु है, लेकिन उनको सेवा दी गई है भूत प्रेत राक्षसों को संभालो, मार पीट कर भक्त बनाओ। ब्रह्मा जी के पास भी वही सेवा है। ब्रह्मा जी की तपस्या करी। ये हिरण्यकश्यप भगवान विष्णु का इतना वैरी हो गया, कोई विष्णु का नाम लेता था उसका सर कलम कर देता था, मार डालो इस आदमी को, भगवान कृष्ण का विष्णु का नाम लेता है। ऐसे आजकल भी लोग हैं, माता पिता, बच्चा अगर भजन करने लगे तो कहते हैं पागल हो गया है, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है कि ये जप ही करता रहेगा, कृष्ण वृष्ण कुछ नहीं होता। तो ये कौन हो गए? कौन हो गए जी? <laughs> प्रभु जी का भाव जागृत हो गया, राक्षस राक्षस हो गए। बच्चे को भजन करने से रोकते हैं, पढ़ ले पढ़ ले, कृष्ण आएंगे क्या अंत में तेरे नंबर देने के लिए? जानते नहीं है भगवान की उस शक्ति को कि भगवान कुछ भी कर सकते हैं। और जानिएगा इस प्रसंग से भगवान अपने भक्त के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। एक भक्त आए थे हमारे मंदिर में, छोटे से, बीस वर्ष के। उनको अच्छा लगा, वैराग्य जागृत हो गया, जप करने लगे। उनके पिताजी को पता चला जप करते, उनकी माताजी को पता चला, क्रोध आ गया। उनके पिताजी की उम्र पचास वर्ष, माताजी भी ऐसी होंगी पैंतालीस वर्ष। वो बोलती देखिए जी आपका बेटा भजन करने जा रहा है, इसको संभालिए, साधु ना बन जाए। आशीर्वाद लेने के लिए प्रभु जी आशीर्वाद दीजिए बच्चे को। किस चीज का आशीर्वाद? इंजीनियर बन जाए। अगर आशीर्वाद दे दिया भक्त बन जाओ, अरे क्या आशीर्वाद दे दिया आपने हमारे बच्चे को, हमें साधु नहीं बनाना, साधु से आशीर्वाद चाहिए। सबको पता है कि साधु के पांव छुओ आशीर्वाद मिलता है, पूरा हिंदुस्तान जानता है। लेकिन साधु बन जाए और दूसरों को आशीर्वाद दे, ये नहीं मंजूर है, ये मंजूर। कितनी छोटी सोच है हमारी।
भारत भूमि ते जन्म ले ले भागवान जार। भाग्यशाली व्यक्ति भारत भूमि में जन्म लेता है, संस्कार प्राप्त करता है। वो आ गए मंदिर में लड़ने के लिए, कहते ये कोई उम्र है, बीस वर्ष की आपने इसको भजन सिखा दिया, अभी से हरे कृष्ण कहता है, ये कोई उम्र है? हमने कहा ठीक है, आपकी कितनी है? कहा पचास। मैंने कहा तो आप क्या समझते हैं कि कितनी उम्र में भजन करना चाहिए? कहा चालीस पचास से पहले तो नहीं करना चाहिए, बीस वर्ष की आयु भजन की नहीं होती। मैं कहा ठीक है, तो इसको घर भेज देते हैं, आप रह जाओ मंदिर। तो कहता है पत्नी से पूछ के बताऊंगा। पत्नी के पास गए, पूछ कर आए। पत्नी जी कहती हैं अजी आप तो कमाते धमाते हैं, ये तो बेकार है, अभी पढ़ रहा है। अगर ऐसी बात है कि दोनों में से एक को बलि देना है, बलि मंदिर चला जाएगा तो बलि चढ़ जाएगा, मंदिर में अगर देना है एक को तो बीस साल वाले को ले लो, क्योंकि पचास वाला चला गया तो आमदनी रुक जाएगी। मतलब बेटे से प्यार नहीं है, किससे प्यार है? आए थे हरि भजन को मीठा लगा दाम, दुविधा में दोनों गए न माया मिली न राम। दुविधा में दोनों गए न माया मिली न राम। सोचते रहते भजन करें करें करें, समय निकल जाता है, अंतकाल आ जाता है। हिरण्यकश्यप ने सोच लिया था कि अब मेरे घर में क्या होगा, कोई विष्णु का भक्त नहीं होगा, पूरे राज्य में जहां जहां तक तीनों लोकों में मेरा पहुंच है किसी को भजन नहीं करने दूंगा। लेकिन भगवान से बढ़कर के कुछ भी नहीं। चला गया तपस्या करने के लिए और ऐसे ऐसे स्थानों में जाकर के तपस्या करी, हिमालय की कंदराओं में जाकर के, और जाकर के एक पैर पर खड़ा होकर ब्रह्मा जी की प्रार्थना करने लगा। किस प्रकार से प्रार्थना करता है कि स्वयं ब्रह्मा जी भी घबरा जाते हैं। दस हजार दिव्य वर्षों तक एक स्थान पर बर्फ, सर्दी, गर्मी, बारिश सहन करता है अपने शरीर पर। चींटी और दीमक लग करके आधा शरीर नष्ट हो गया है, फेफड़े शरीर के बाहर निकल आए हैं, अंतड़ियां दिखने लग गई हैं। ऐसी अवस्था में क्या कर रहा है? ओम ब्रह्माय नमः, ओम ब्रह्माय नमः, ओम ब्रह्माय नमः, ये तपस्या कर। लेकिन जब हिरण्यकश्यप तपस्या करने, इतनी कठिन तपस्या करने जा रहा था, तो जब प्रथम दिवस ये तपस्या करने गया, जिस पेड़ के नीचे बैठा उस पेड़ पे दो पक्षी बैठे थे, तो नारायण नारायण का भजन कर रहे थे। और ये क्या कर रहा था? ब्रह्मा जी पर अपना ध्यान केंद्रित करना चाह रहा था। लेकिन जब बाहर से ऐसे आएगी, आप कितना भी सोच कर आए कि आज जब मैं कथा सुनने जाऊंगा तो अपना बाकी का जो दुकान का काम है वहीं निपटा लूंगा, है ना। लेकिन जब नारायण हरे कृष्ण भजन चलता है तो कहीं और मन जाता है। यज्ञ संकीर्तन प्राय, इस संसार का संकीर्तन यज्ञ है। ये सुनने के बाद मन और कहीं जाता नहीं है। तो जो था हिरण्यकश्यप, उसका भी मन नारायण भगवान के नाम पर केंद्रित हो गया, दुखी हो गया, बोला ये स्थान भजन करने योग्य नहीं है। घर आ गया। घर आकर के अपनी पत्नी से कहता है मैं विश्राम करना चाहता हूं। विश्राम करने चला गया अपनी पत्नी कयादू के साथ में, और अपनी पत्नी का संग करके अपनी जो फ्रस्ट्रेशन थी, अपना जो उसका वो व्यवहार था, जो दुख था, वो अपनी पत्नी के साथ संग करके वो निकाल रहा है। इस संसार के लोग ऐसे ही करते हैं, रात दिन काम करते हैं और थक जाते हैं तो सोचते हैं कि पत्नी का संसर्ग करके मैं संसार से मुक्त हो जाऊंगा, बड़ा आराम मिल जाएगा। हिरण्यकश्यप भी ऐसे ही था, और उसने क्या किया, पत्नी का संग किया, लेकिन संग करते वक्त उसके मन में क्या चल रहा था? नारायण नारायण नारायण। तो जो हमने कल चर्चा करी कि बीज रूप में किस प्रकार पिता के द्वारा माता के गर्भ में एक बीज प्राप्त होता है, जीवात्मा, हिरण्यकश्यप राक्षस के द्वारा, असुर के द्वारा अपनी पत्नी कयादु के गर्भ में नारायण नारायण नाम का उच्चारण करते हुए मन में घूमते हुए उसने स्थानांतरित किया एक बीज। चाहता था मेरा पुत्र राक्षस बने, हर आदमी चाहता है मेरा बेटा मेरे से बड़ा बन जाए, असुर से भी बड़ा असुर बन जाए, डॉक्टर से बड़ा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर से बड़ा इंजीनियर बन जाए। ऐसे वो भी चाहता था असुर से बड़ा असुर बन जाए, लेकिन असुर से बड़ा असुर बनना नहीं था, क्योंकि पीछे कौन थे? भगवान की सारी लीला है। अब ये सोच रहा है और घर में कौन आ चुके हैं? एक बीज आया है जो नारायण का भजन करने का प्रकट हो चुका है। इसीलिए पति पत्नी पर निर्भर करता है। श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि गर्भाधान संस्कार होना चाहिए, जो कि षोडश अपने षोडश संस्कारों में से एक संस्कार है। पति पत्नी विचार करें कि हमें किस प्रकार का पुत्र पुत्री चाहिए। आजकल विदेशों में इस चीज को बड़ा पालन करते हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनाना है तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर के बारे में सोचते हैं और फिर पति पत्नी संग करते हैं, तो बोले शायद सॉफ्टवेयर इंजीनियर आ जाएगा।
लेकिन हिंदुस्तानी संस्कार कहते हैं किसका स्मरण करो? भगवान का। श्रील प्रभुपाद कहते हैं दोनों पति पत्नी को नाम जप करना चाहिए भगवान का हरे कृष्ण महामंत्र, और फिर सोचना चाहिए कि कोई भक्त आत्मा हमारे घर में प्रवेश करे। लेकिन अगर आपने भक्त आत्मा का बीज ही नहीं लगाया और उसके बाद में फिर कैसे आएगी? फिर तो ये हो गया मारुति गाड़ी आ गई है, मार पीट कर एम्बेसडर से उसको मर्सिडीज बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन कितना अच्छा होगा कि मर्सिडीज ही आए, फिर तो उसमें कुछ चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से हिरण्यकश्यप ने अपने घर में एक भक्त का बीज आरोपित कर दिया था। चाहता क्या था? तपस्या क्यों करना चाहता था? ब्रह्मा का पद पाना चाहता हूं, ये मेरी मनोकामना है। और एक पैर पे खड़े होकर तपस्या करने लगा मंदार पर्वत पर। वर्णन आता है, नारद मुनि कहते हैं, अन्यथा इदं विधास्यसे अयम अयथा पूर्वम ओजसा किम अन्य काल निर्धूते कल्पन्ते वैष्णव आदिभि। वो सोच रहा था कि मैं अपनी तपस्या के बल पर अपने पाप और पुण्यों को बदल दूंगा। ऐसा हमें भी लगता है, प्रभु जी बहुत पाप हो गए हमारे से, कोई प्रायश्चित बता दीजिए। आप ना हरिद्वार चले जाइए, गंगा स्नान कर लीजिए, हाँ हाँ बहुत अच्छा है, हर हर गंगे, सारे पाप चले जाएंगे, है ना, पाप जाएंगे गंदे, हाँ हर हर गंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जितने भी पाप व्यक्ति करता है उसको उतने पाप का फल भोगना पड़ेगा, और जितने पुण्य करता है उतने पुण्य का फल भोगना पड़ेगा। एक बार एक व्यक्ति पूछ रहे थे, बोले अगर किसी ने बहुत धनवान है, दान भी देता है, लेकिन साथ में स्त्री पर स्त्री का संग भी करता है, पर पुरुष का संग भी करता है, तो ये व्यक्ति क्या बनेगा अगले जन्म में? तो मैंने उनको कहा देखिए मैं यमराज तो नहीं हूं बताऊं कि अगले जन्म में क्या बनेगा, लेकिन हाँ शास्त्र की युक्ति कहती है कोई धनवान व्यक्ति है, उसने अपने पूरे जीवन अगर पुण्य किया, दान धर्म में दिया, तो उसको पुण्य का शरीर मिलेगा, वो एक रईस परिवार परिवार में जन्म लेगा। शुचिनाम श्रीमताम गृहाम योगाम भ्रष्ट उपजायते। पवित्र घर में जन्म लेगा या फिर पैसे वाले के घर में लेगा। पवित्र में ले, इसकी प्रतिशत कम है, पैसे वाले के घर में लेगा। पुण्य किए थे तो पैसे का वाला घर मिलेगा, लेकिन जो पाप किए थे, पाप का क्या होगा? बोले पाप भी बहुत करता था, पर स्त्री करता था, मदिरा का पान करता था, सिगरेट पे लिखा होता था इंजूरियस टू हेल्थ, फिर भी पीता था, तमाकू की पुड़िया के ऊपर एक वो बना होता था स्कॉर्पियो, क्या बोलते हैं उसे, बिच्छू, फिर भी उसको पलट के खाता था, ये देखा ही नहीं मैंने। तो ऐसे व्यक्ति को क्या होगा? धन भी दिया, दान भी दिया, लेकिन गुटके से मुंह भरा रहता है हर समय, उसका क्या होगा अगले जन्म में? उसको मनुष्य शरीर नहीं मिलेगा, उसको एक कुत्ते का शरीर मिलेगा। अच्छा, तो फिर उसने जितने दान दिए उसका क्या? आप पैसे वाले घर में नहीं जाएगा? बोले जाएगा, पैसे वाले घर का कुत्ता बनेगा, ए सी में सोएगा। बोले लेकिन कहते हैं अंतिम इच्छा होती है भगवान पूरी करते हैं, वो तो अंत में स्त्री संसर्ग करना चाहता था, पर स्त्री पर पुरुष, कभी संतुष्टि नहीं हुई एक पत्नी से, तो फिर क्या होगा, इसका क्या होगा? बोले इसका भी होगा। बोले इसका कैसे होगा? बोले इसका ऐसे होगा कि वो बड़े रईस घर में जो पुत्री होगी उसका प्रिय कुत्ता होगा, उसी के बेड पे सोएगा। स्त्री का संग भी मिल रहा है, शरीर भी गिरा पाप के कारण, और धनवान के घर में भी आया, सारी चीजें हो जाती हैं। ऐसे नहीं एक ही मिलेगा। तो कोई भी कर्म करने के लिए पांच सिद्धांत लगते हैं। भगवत गीता कहती है पांच विषय पांच सिद्धांत, कोई भी कर्म करोगे उसमें पांच सिद्धांत आते हैं। पहला सिद्धांत है क्या? ईश्वर। ईश्वर की इच्छा के बिना कोई काम, ये सभी बोलते हैं, बोले ईश्वर की इच्छा के बिना पत्ता नहीं हिलता। बोले प्रभु जी हम मंदिर उसी दिन आएंगे जिस दिन हरी इच्छा होगी, हम नहीं आएंगे, है कि नहीं? ईश्वर आएगा घर पे पालम में कार लेके और बोलेगा पी पी चलिए प्रभु जी मंदिर में मंगला आरती का समय हो गया है। हाँ हाँ, इंतजार कर रहे थे ईश्वर का। हाँ। पहला चीज है ईश्वर, साथ में बोलिए ईश्वर। दूसरा है प्रकृति, प्रकृति साथ देना चाहिए तब कोई कर्म होता है। ईश्वर और प्रकृति। तीसरा है जीव, जीव मतलब हम सब जो हैं जीव। और चौथा है काल, काल मतलब समय, भगवान कहते हैं कालो अस्मि, मैं समय हूं। और पांचवा है व्यक्ति का कर्म। अब संसार में जो भ्रांत धारणा है उसको आज हम क्या कर देते हैं, साफ कर देते हैं, भ्रांत धारणाओं को समाप्त करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कर्म का भेद होता है, कर्म से मिलता है, अगला शरीर कर्म पे निर्भर करता है। कुछ लोग कहते हैं भगवान पे निर्भर करता है, वो उसकी जो इच्छा होगी। कुछ लोग कहते हैं प्रकृति पे निर्भर करता है, नेचर के लॉज हैं, नेचर लॉज। कुछ लोग कहते हैं जीव के ऊपर निर्भर करता है, उसकी जैसी अंत गति सो अंत मति सो गति, अंत में जैसी मति वैसी गति। अंत काले च मामेव स्मरण मुक्तवा कले। ऐसा नहीं कि खाली काल। कुछ लोग कहते हैं समय ऐसा था ना, ऐसे समय में गए, एकादशी के दिन चले गए, लेकिन शराब पीते थे, उसका क्या?
अरे एकादशी के दिन गए ना, वो तो भगवान के धाम में प्रवेश कर गए। ऐसे नहीं प्रवेश होता भगवान के धाम में कि पीता था और भगवत धाम में चला गया। काल अकेला काल काम नहीं करेगा। तो पांच चीजें जब आपस में बंध जाएंगी तब एक व्यक्ति के कर्म का फल निकलता है, कर्म बनता है। कैसे? उदाहरण दें या समाप्त करें? तो एक बार दोनों हाथ ऊपर के बोलो हरि बोल। तो दृष्टांत रूप में प्रस्तुत करते हैं इसको। जैसे कोई व्यक्ति है, उसकी गाड़ी कमाई उसने बैंक में डाली है, H D F C bank, गाड़ी कमाई बैंक में डाली, बैंक के अंदर उसने डाले हैं पचास हजार रुपए। कितने? पचास हजार। अब देखिए पांच दृष्टांत कैसे उस प्रस्तुत होते हैं। एक व्यक्ति है, पचास हजार रुपए उसने अपने कर्म से अपने बैंक में डाले, तो निकाल सकता है कि नहीं निकाल सकता है? लेकिन उसने निकालने का सोचा रात को ग्यारह बजे कि चेक काटूंगा, ग्यारह बजे जाऊंगा बैंक से ले लूंगा, निकलेगा? क्यों? काल साथ नहीं दे रहा। क्या नहीं साथ दे रहा? पहला नियम, काल साथ नहीं दे रहा। अच्छा, उसको पता चल गया सुबह नौ बजे जाओ तो बैंक खुला होता है, नौ बजे आ गया, काल साथ दे रहा है, अंदर आया, अपना ही किया हुआ कर्म पचास हजार रुपए का उसने एक चेक काटा, लेकिन आज कैशियर छुट्टी पे है, जो अंदर साइन अप्रूव करता है, उसको बीमारी हो गई, तो मिलेगा क्या? बोले बैंक वाले बोले कल आइएगा, या ऑनलाइन निकाल लो या ए टी एम से निकाल लो, यहां से नहीं निकलेगा। इसका मतलब ईश्वर जब तक किसी चीज की नियुक्ति नहीं करेगा, सैंक्शन नहीं करेगा, कोई कार्य नहीं, कोई फल नहीं मिलेगा। तो ईश्वर भी आ गया, काल भी आ गया। अच्छा ठीक है, कैशियर भी है, नौ बजे भी है, लेकिन मेरे अकाउंट में ही पचास हजार नहीं है और चेक काट दिया पचास हजार का, तो निकलेगा? तो यहां कर्म आता है, जितना पिछले जन्म में इकट्ठा किया उसका फल मिलेगा। ये नहीं कि पचास हजार जमा थे और एक लाख का चेक काट दिया, और पांच रुपए जमा थे और पचास हजार का चेक काट दिया, तो ऊपर से आपके ऊपर गलत चेक देने का वो चालान भी लग जाएगा। तो कर्म, तीसरा सिद्धांत हुआ कर्म। चौथा सिद्धांत है प्रकृति। मान लिया कि नौ भी बजे हैं, समय भी ठीक है, उसने पचास हजार रुपए चेक भी किए हैं, ऑनलाइन है, और साथ में कैशियर से बात भी हुई है, बोले हो, बोले हाँ है, लेकिन खुद ऐसी जगह पे है जहां बैंक ही नहीं है, तो मिलेगा क्या? किया हुआ है फिर भी नहीं मिल रहा, क्योंकि प्रकृति साथ नहीं दे रही है। तो प्रकृति भी आती है। अच्छा, ये आदमी की प्रकृति भी साथ दे रही है, H D F C bank भी पास में है, नौ भी बजे हैं, पिछले जन्म के कर्म भी हैं, कैशियर भी साथ दे रहा है, काल भी सही है, सारी चीजें हैं, लेकिन घर में लेटा हुआ है, कह रहा है मेरे चेक तू जा, जा करके मेरे पैसे ला।
जा मेरे पैसे ला, आएंगे। क्या करना पड़ेगा? कर्म भी करना पड़ेगा, नियमित कर्म करो। ये पांचों चीजें जब मिलती हैं तब कोई कर्म बनता है। अगर मेरा हाथ हिल रहा है, मैं बोल रहा हूं, इसके पीछे ये पांच चीजें हैं। कृष्ण चाहते हैं कि मेरे मुख से श्रीमद् भागवत निकले तो निकल रही है। मैं कर्म कर रहा हूं, पढ़ रहा हूं तो मैं बोल रहा हूं। प्रकृति मेरा साथ दे रही है कि मुझे यहां पर भक्तगण मिले। काल सही है कि शाम के ऐसे समय है कि सब लोग अपने ऑफिस से आके बैठ सकते हैं। ये सारी चीजें जब मिलती है तब कर्म बनता है। ऐसे ही अगला शरीर मिलेगा तो उसमें एक चीज नहीं काम करती है, सारी चीजें उसमें काम करती है। आया समझ में आपको? तो यहां पर हिरण्यकश्यप क्या सोच रहा है, मैं अपने कर्म करके क्या करूंगा, तपस्या करके एकमात्र विष्णु का ज्यादा शक्तिशाली बन जाऊंगा, विष्णु से शक्तिशाली उसे मार दूंगा। लेकिन हो सकता है एक चीज से कुछ नहीं होगा, पांचों चाहिए। तो इस प्रकार से यहां पर ब्रह्मा जी की प्रार्थना जब वो करता है तो ब्रह्मा जी प्रकट होते हैं, अपना कमंडल लेकर के हिरण्यकश्यप के सामने आते हैं और कहते हैं ये कौन है जो मुझे पुकार रहा है, दिखता भी नहीं है, कंकाल शरीर खड़ा है एक पैर पर, दस हजार वर्षों से खड़ा है, दिव्य वर्षों से। ब्रह्मा जी अपने कमंडल से जल निकालकर उस पर फेंकते हैं कि दिखे तो ये कौन है। दीमक लगी हुई है पूरे शरीर पर, बाम्बी जिसे कहते हैं, वाल्मीकि जैसे ऋषि प्रकट हुए थे वैसी वाल्मीकि लग गई है, बाम्बी दीमक लग गई है पूरे शरीर पर। कमंडल से जल निकाल के डालते हैं, वाल्मीकि हट जाती है, अंदर से पुनः वैसा ही सुदृढ़ शरीर प्राप्त करके हिरण्यकश्यप कहता है ब्रह्मा जी आपको मेरा प्रणाम है। प्रकट ब्रह्मा जी बोलते बोलिए आपको कोई इच्छा वरदान। तो हिरण्यकश्यप का अर्थ क्या है? हिरण्य का मतलब है सोना, हिरण्य सोना मतलब वो वाला सोना नहीं घर जाके सोना, सोना मतलब धन की आवश्यकता जिसको है, जो धन लोलुपता में व्यक्ति लिप्त है ऐसे व्यक्ति को हिरण्य कहते हैं। और कश्यपु जो आराम के जीवन जीना चाहता है, आराम का जीवन, वो कश्यपु। अच्छा, अगर हम ये देखें तो ये दोनों चीजें हमारे अंदर हैं कि नहीं है? हैं? कितने लोग बोलते हैं हमें धन भी चाहिए और हमें आराम भी चाहिए। पढ़ाई लिखाई बच्चे को इसीलिए तो करा रहे हैं, बेटा पढ़ ले धन कमाइयो, बोले धन क्यों कमाइयो, बोले आराम से रहिए। तो जो व्यक्ति ये दो चीजें रख रहा है वो कौन है? हिरण्यकश्यप।
और प्रहलाद कौन है? प्रहलाद मतलब होता है आनंद। जो भगवान कृष्ण को आनंद प्रदान करते हैं उनको बोला जाता है प्रहलाद। आह्लाद मतलब आनंद प्रदान करने वाली शक्ति, प्रहलाद। ऐसे हिरण्यकश्यप पर जैसे ही पानी छिड़का ब्रह्मा जी ने, क्या हुआ? अंदर से प्रकट हो गया। हिरण्यकश्यप कहता है मेरी बहुत सारी इच्छाएं हैं और मैं आपसे मांगना चाहता हूं। कहा मांगो। तो कहता है यदि दास्यसि अभिमतां वरां मे वरद उत्तमं भूतेभ्य त्वतवृष्टेभ्यो मृत्युमा भूतमं प्रभु। कि अगर आप मुझे वर देना चाहते हैं तो जो मैं चाहता हूं वैसा वर दीजिए कि मैं मृत्यु आने पर भी न मरूं। मृत्यु माम भूतमम प्रभु, मृत्यु आने पर भी ना मरूं ऐसा वर दे दो, मतलब अमर हो जाऊं। ब्रह्मा जी बोले अरे भाई अमर होने की बात करते हो, जब मैं खुद ही अमर नहीं हूं तो तुमको अमर होने का वरदान कैसे दे दूं? तो बोला इसका मतलब आपने तो कहा था जो मैं मांगूंगा देंगे। कहा इसको मैं बदल कर मांगता हूं। अपनी बुद्धि लगाई। क्या बुद्धि लगाई? अभी बुद्धि लगाकर बोल रहा है। नान्त बाहिर दिवानक्तम अन्यस्मात् अपि चा अयुध न भूमो नाम्बेर मृत्युर्न नरे न मृग अपि। हे ब्रह्मा जी मुझे वरदान दीजिए, न अंतर बाहिर दिवानक्तम, न अंदर मरूं घर के न बाहर मरूं, दोनों चीजें लॉक कर दी, न अंदर न बाहर। बड़ा चालू है, न अंतर न बाहिर अपि, न अंदर न बाहर, और अन्यस्मात् अपि च आयुध, इस संसार के किसी भी आयुध से, हथियार से मैं ना मरूं। अस्त्र शस्त्र दोनों को लॉक कर दिया, इससे भी ना, न भूमे न अंबर मृत्यु, न भूमि पे मरूं न अंबर न आकाश में मरूं, न नरे न मृग अपि, ना ही मुझे मनुष्य मार सके ना ही मुझे जानवर मार सके। सारी चीजें लॉक कर दी कि प्रभु ऐसा वरदान दो कि मैं न मरूं ऊपर ना अंदर न बाहर न नीचे, न इंसान से न जानवर से। और क्या मांगा? वायु सभी वा असुमुद्धि वा सुरा असुरा महा उर्गे अप्रतिद्वन्तानं युद्धे एकपत्यं च देहिनां सर्वेषां लोकपालनां महिमान यथा आत्मनः तपो योग प्रभावाणं यथा नारिष्यति करिष्यतः। आप मुझे वर दीजिए कि ना किसी सजीव प्राणी के द्वारा मारा जाऊं ना किसी निर्जीव प्राणी के द्वारा मारा जाऊं।
ना सजीव ना निर्जीव। चाकू से मार दिया तो किससे मारा? निर्जीव। और मारने वाला कौन है? सजीव। तो ना चाकू से मरू ना चाकू उठाने वाले से मरू, सजीव निर्जीव दोनों लॉक। किसी देवता से मरू ना किसी असुर से मरू, ना राक्षस मार सके ना देवता मार सके, और मनुष्य तो पहले ही लॉक किया हुआ, सारी जगह लॉक, कोई ना मार सके। क्योंकि आप युद्ध भूमि में कोई मार नहीं सकता, इसलिए आपका कोई प्रतिद्वंदी ना हो और मेरा कोई कॉम्पिटिटर भी ना हो कि मेरे बराबर कोई आके खड़ा हो जाए तो मेरा अपमान हो जाएगा। बोले ये दो लोगों को कोई नहीं मार सकता हो ना, बस एक ही होना चाहिए जिसको कोई नहीं मार सकता, प्रतिद्वंदी भी ना हो। और आप मुझे वर दीजिए कि जितने भी संसार के लोकपाल हैं, बड़े बड़े राजा हैं, बड़े बड़े ईश्वर हैं, देवता हैं, इंद्र आदि, वरुण, चंद्र, इन सब में मेरा एक छत्र राज्य हो। अहंकार, जैसे दुर्योधन के अंदर बड़ा अहंकार था, धूप में चलता था तो उसके सैनिक उसके छत पर छतरी लगाते थे सिर के ऊपर, तो अपने सैनिक से कहता है हटा लो ये छतरी। सैनिक कहता है दुर्योधन जी आपके सिर पर ये छतरी होगी तो धूप नहीं लगेगी। कहा धूप लगे तो लगे, लेकिन अपने से ऊपर मैं किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं, मैं रहूंगा ऊपर, एक छत्रराज। ये क्या है? क्या है ये? अहंकार। अहंकार, अहंकार होती है ना, my car, नई नई खरीदते गाड़ी सबको दिखाते, my car, मेरी कार, अहंकार। तीन गुणों की रस्सी में बंधे हुए हम सारे काम कर रहे हैं, फिर भी अहंकार में है, मैं करता हूं। प्रकृते क्रिया मनानी गुणे कर्माणि सर्वशः, अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। अहंकार विमूढ़ात्मा, अहंकार में मूर्ख व्यक्ति को लगता है कर्ता अहम इति मन्यते, मैं ही तो करता हूं जी, मैं नहीं करूंगा तो काम कैसे होगा। हिरण्यकश्यप को भी ऐसा ही भान होता था। लेकिन तपस्या करने के बाद फायदा क्या? संसार में आतंक फैलाने लगा, सभी लोगों को कष्ट देने लगा। और अपने घर में जब वापस आया तो उससे पहले जब हिरण्यकश्यप तपस्या करने गया था तो इंद्र ने कहा अरे इस माता की गर्भ में तो मेरा दुश्मन पल रहा है। हिरण्यकश्यप का बेटा है, राक्षस है, असुर बनेगा, वो शक्ति लेके आएगा, मैं पहले इसका वंश समाप्त कर देता हूं। कयादु को लेके इंद्रदेव भाग रहे थे। रास्ते में ही नारद जी आए और बोले क्या कर रहे हो, क्यों लेके जा रहे हो? कहा इसलिए लेके जा रहे हैं क्योंकि इसके पेट में, इसके गर्भ में राक्षस का अंश है। नारद जी कहते हैं वो राक्षस नहीं है, कौन है? भक्त है। इंद्रदेव को हटाया, नारद जी अपने साथ अपने साथ ले जाकर एक गौशाला में रखते हैं और गौशाला में रात दिन श्रीमद् भागवत पुराण का ज्ञान किसको देते हैं?
कयादु को देते हैं। कयादु को सुनता कौन है? प्रहलाद। इसीलिए जब गर्भवती माता हो और अगर वो अपने पति से, अपनी सास से, अपने घर के अंदर परिवारजनों से कथा सुने तो वो तो सुनती है, साथ में कौन सुनता है? गर्भस्थ शिशु सुनता है। क्योंकि हमारी सबसे पहली इंद्रियां जो बनती हैं वो है कान, और सबसे पहले जो लिया जाता है वो भी कान। जब बूढ़े हो जाते हैं तो सुनाई देना सबसे पहले कम होता है, है ना? ऐसे एक व्यक्ति पूछ रहा था बुजुर्ग हमसे, बोले आपकी कथा कहाँ हो रही है? हमने कहा पालम। कहा शिमला? मैंने कहा नहीं नहीं पालम। कहा शिमला? मैंने कहा हाँ हाँ शिमला। कहता अच्छा अच्छा पालम। ऐसे सबसे पहले जो दिया जाता है सबसे पहले लिया जाता है। सबसे पहले दिए जाते हैं कान। इसीलिए हमारी संस्था में भी कान जुड़ा हुआ है। इस कान, हिंदी में इस कान, क्योंकि हमारी संस्था श्रवण की संस्था है। जितना अधिक श्रवण करेंगे उतना अधिक शुद्धि होगी। इस कान, कान दिए गए तो कान से गर्भस्थ शिशु सुनता है। और कोई उदाहरण याद आता है जिसने मां की गर्भ में ही सब कुछ याद किया हो? द्रौपदी, अभिमन्यु, चक्रव्यूह का ज्ञान अपनी माता की गर्भ में ही, लेकिन माता को आधे में नींद आ गई तो जाना तो आता था लेकिन आना नहीं। ऐसे ही अगर आप कथा में तो आई हैं सोच करके कि कथा सुनाऊंगी गर्भस्थ शिशु को, लेकिन सो गई तो ज्ञान जाएगा। जब माँ के कान खुलते हैं तो बच्चे के कान खुलते हैं। जब माँ सोती है तो बच्चा भी सो जाता है। जब माँ खट्टा खाती है तो बच्चा भी खट्टा खाता है। जब माँ तीखा खाती है तो बच्चे को भी तीखा लगता है। छोटा बच्चा होता है, पैदा होता है, कहते हैं नहीं नहीं ये मिर्ची नहीं खाता है, अभी नौ महीने खा के आया नहीं है, मिर्ची नहीं खाता, खा के आया है, कहते मिर्ची नहीं खाता, सब खाता है। बॉम्बे में, मुंबई शहर में कलयुग के जमाने की माताएं कैसी हैं? एक माताजी डॉक्टर के पास गई, कहती है जब से मेरा बेटा पैदा हुआ है तब से रोए जा रहा है, रोए जा रहा है, रोए जा रहा है, डॉक्टर साहब कुछ करिए। डॉक्टर ने सब कुछ दिया, पानी, एल्पाइन वाटर और सब कुछ जो भी होता है, ग्राइप वाटर और लाल घुट्टी सब पिलाया, लेकिन उसका रोना बंद नहीं हुआ। दर्द का इंजेक्शन दिया तो सो गया। फिर जब दर्द उठा, सोते में से उठ करके क्या हुआ, फिर रोने लगा। तो डॉक्टर ने पूछा ऐसी क्या चीज आप पीती हैं, खाती हैं जिसका सेवन इसने नौ महीने किया, उसी की इसको इच्छा है।
तो डॉक्टर समझ नहीं पाया, बोले मैं ये खाती थी, सब्जी खाती थी, ये खाया, चाय पिया, ये पिया, वो जो भी उन्होंने बताया। डॉक्टर ने कहा नहीं नहीं, ये सब तो हम शिशु को नहीं दे सकते हैं, और जब आपका स्तनपान करेगा तो सब कुछ अपने आप पोषण प्राप्त होगा, और कुछ चीज बताइए। तब पता चला माँ जो थी उसको सिगरेट पीने की बहुत आदत थी, सिगरेट स्मोकिंग, और बच्चे ने नौ महीने अंदर खूब धुआं पिया। तो क्या हुआ, वो रोता था। डॉक्टर ने कहा सिगरेट लाई जाए, बच्चे के मुंह में लगाई, रोना बंद। मतलब एक व्यक्ति को बीड़ीबाज बनाने में माँ का हाथ होता है। माँ के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अपने बच्चों को संस्कार देने के लिए। इसी प्रकार से कयादु माता ने अपने पुत्र को नारद मुनि की गुरु की कृपा से क्या दिया? संस्कार प्रदान किया। और उनके घर में कौन आ गए? प्रहलाद। इधर प्रहलाद आ गए हैं, कयादु वापस नारद मुनि उनके महल में छोड़ गए हैं, और बड़ा शक्तिशाली होकर के पुनः अपनी शक्ति को प्राप्त करके हिरण्यकश्यप वापस अपने महल को आता है। लेकिन यहां देखता है कि मेरा पुत्र राक्षस नहीं है, भक्त बन गया है। कैसा भक्त बन गया है? हर चीज में भगवान का दर्शन करता है। स्थावर जंगम देखे न देखे तार मूर्ति, सर्वत्र हया निज इष्ट देव स्फूर्ति। स्थावर जंगम देखी न देखी तार मूर्ति, सर्वत्र हया निज इष्ट देव स्फूर्ति। स्थावर और जंगम, चलने वाली वस्तु और न चलने वाली वस्तु, दोनों में कौन दिखता है? इष्ट देव स्फूर्ति, मेरे कृष्ण का दर्शन होता है। ऐसी स्थिति जिस दिन आ जाएगी कि हर चीज में भगवान का दर्शन होने लग जाएगा, वो है प्रहलाद की स्थिति। कौन सी उम्र में प्राप्त किया है? फाइव इयर्स, पांच साल। लोग बोलते हैं पांच साल का बच्चा तो लल्ला होता है, छोटा सा लल्ला खेलेगा बैट बल्ला, है ना, बॉल। सोचते हैं अभी कहाँ इसको गीता पढ़ाएंगे, नाम जप कराएंगे। पांच वर्ष में प्रहलाद महाभागवत भक्त बन गए। स्थावर जंगम देखी न देखी तार मूर्ति, और जिधर देखते हैं हो इष्ट देव स्फूर्ति, अपने इष्ट देव की स्फूर्ति होती है। हर जगह कृष्ण का दर्शन हो रहा है, हर जगह भगवान का दर्शन हो रहा है। और हर वक्त क्या गाते रहते हैं?
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। नारायण भगवान का भजन करते हैं बचपन से। हिरण्यकश्यप ने दो पीछे से व्यक्ति लगाए अपने, इसको सिखाओ, संड और अमरक, उनके दो सैनिक जो शुक्राचार्य के पुत्र हैं, उनको कहा इसको राक्षस बनने की ट्रेनिंग दो, ये पता नहीं क्या उल जलूल बोलता है। जैसे आपका बच्चा अगर कभी स्कूल फिल्मी गाने गाने की बजाय महामंत्र गाने लग जाए तो माता पिता कहते हैं पता नहीं बेटे को क्या हो गया, हर टाइम हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। लेकिन नहीं, अगर वो गा रहा है ऊंची है बिल्डिंग लिफ्ट तेरी बंद है तो बड़ा अच्छा है, फिट है फिट है फिट, सारू छे है, फिट है। जिसे हमारे घर में हमारे बच्चे हैं उनको हम सिखाते कीर्तन पे नृत्य करना, तो स्कूल से कंप्लेंट आती है, बोले बच्चे डांस ही नहीं करते, जब भी स्टेज शो होता है बच्चे डांस ही नहीं करते। और स्टेज शो में लगाते क्या है, वो ढिंचिका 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 ढिंचिका। अब बच्चे को समझ ही नहीं आता, बोले क्या ढिंचिका ढिंचिका, हमें समझ नहीं। तो एक बार तो बच्चे ने बता दिया अपनी अध्यापिका को कि क्या लगाइए, हरि बोल। जैसे आप लगा देंगे तो बच्चे नाचेंगे। तो उन्होंने कहा अच्छा, फिर कहीं से डाउनलोड करके लगाया तो खूब नाचे। इसको संस्कार कहते हैं और माता पिता से ही प्राप्त होते हैं। अभी कई कई माता पिता ऐसे खुद तो ढिंचिका पे नाचते हैं, लेकिन कथा सुन करके सोचते हैं बच्चा हरे कृष्णा पे नाचे, तो ये भी नहीं होता है। एक व्यक्ति आए थे सिगरेट मुंह में लगा के हमारे मंदिर में, कहते हैं प्रभु जी बच्चे को ना गीता याद करवानी है, कितना टाइम लगेगा? प्रभु जी बच्चे को गीता याद करानी है, कितना टाइम लगेगा? मैं कहा जितना टाइम आपको सिगरेट छोड़ने में लगेगा उतना टाइम में गीता सीख जाएगा। ऐसा नहीं होता। संस्कार माता पिता को देख कर के आते हैं, उनके ट्रू आइडियल्स हैं। प्रथम शिक्षा गुरु माताजी और पिताजी।
तो ये हिरण्यकश्यप क्या करता था? अपने ही पुत्र को सताता था, महापापी, क्योंकि भगवान का भजन करता है तो नाराज होता है। तो जो माता पिता अपने बच्चे को भजन करने पे नाराज होते हैं वो कैसे हैं? हिरण्यकश्यप। तस्मिन् महाभागवते महाभागे महात्मनि हिरण्याकाशिपुराजन अकरोत अधम आत्मजे। आत्मजे, मुझसे ही जो उत्पन्न है उसको क्या नाम दिया गया है? आत्मज। आत्मजा मतलब मुझसे उत्पन्न होने वाला। अपने ही पुत्र को क्या कहता है? वो कौन है? तस्मिन् महाभागवते। प्रहलाद महाराज महाभागवत हैं, जिन्हें भागवत का ज्ञान गर्भ में प्राप्त हुआ है। महाभागे महाआत्मनि, अत्यंत भाग्यशाली हैं कि माता के गर्भ में भागवत पुराण मिला। महाआत्मनि, और मन अत्यंत उदार है। हिरण्यकश्यप ने हे राजन, नारद मुनि युधिष्ठिर महाराज को कहते हैं, अकरोत अधम आत्मजा, इतना महापापी कि अपने बच्चे को ही भगवान के रास्ते से हटा रहा है। आजकल हम देखते हैं लोग बोलते हैं हट जा भगवान के रास्ते से, मंदिर जाने लगा है, पागल हो गया है क्या, साधु बनेगा क्या? ये सब हिरण्यकश्यप की वंश परंपरा को आगे बढ़ाया है। Followers of Hiranyakashyap, disciplic succession. तो युधिष्ठिर महाराज इस प्रकार से वर्णन करते हैं कि उसको इतना मारा इतना मारा कि उसके जान के दुश्मन बन गए, और इतने दुश्मन बन गए कि कहीं पर भी संड और अमरक को बोला कि मैं तुम्हारा सर कलम कर दूंगा अगर कभी इसको भगवान का नाम लेते हुए देख लिया। अपनी गोदी में बिठा करके पूछा, बेटा आज तुमने क्या सीखा अपने स्कूल में, अपनी कक्षा में क्या सीखा? अभी ये क्या सीखने थोड़ी जाते हैं, महाभागवत तो ऐसे होते हैं जहां जाते हैं सिखाते हैं, सीखते नहीं हैं। तो कई लोग प्रश्न पूछते हैं, तो क्या छोटे बच्चे की सुने हम, बच्चे की सुने क्या? अच्छा, आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, इसका उत्तर बताइएगा। एक बार एक राजा की सभा लगी थी और राजा की सभा में अनेकों पचास हजार साल पुराने तपस्या करने वाले ऋषि मुनि आए। राजा बैठा रहा, पचास पचास हजार साल तक तपस्या की है। बड़े ऋषि मुनि, प्रकांड, उत्तम श्लोकों का उच्चारण करने वाले, सारे शास्त्र को श्रुतिधार कानों के द्वारा स्मरण किया और उच्चारण कर देते हैं, बस सुन करके बता देते हैं। राजा की सभा में आए, राजा बैठा रहा। थोड़ी देर बाद देखते हैं कि एक पांच वर्ष का ध्रुव उस राज्यसभा में प्रवेश करता है। जानते हैं ना ध्रुव महाराज की कथा हमने पहले बताई थी। ध्रुव प्रवेश करते हैं तो राजा उठते हैं, अपना मुकुट नीचे रखते हैं और ध्रुव को दंडवत, डंडे के समान लेट के प्रणाम करते हैं। पचास हजार साल तपस्या करके जो आए उनके लिए उठे नहीं राजा, लेकिन पांच साल का बच्चा आया तो उसके लिए उठ गए। सारे ऋषि मुनि अपने अपने स्थान से खड़े हुए, बोले ये नाइंसाफी है, हमने सुना था आपने पोस्टर लगाया था, बैनर लगाया था, यहां शास्त्र चर्चा होगी, साधुओं का सम्मान होगा, ये तो साधुओं का सरासर अपमान है। हमारे सामने एक पांच वर्ष के बालक के लिए राजा आप लेटते हैं, दंडवत करते हैं और हमारे लिए बैठे रहते हैं। तो राजा ने जब ये प्रश्न सुना तो एक प्रश्न और पूछा। क्या पूछा? राजा ने कहा, एक आपसे प्रश्न पूछता हूं ऋषि मुनिवर कि पचास पचास हजार साल तक रेगिस्तान में कीकड़ का एक पेड़ है, कैक्टस, और घर में पांच दिन पुराना तुलसी का पौधा है, आप लोग किसको प्रणाम करेंगे? आप लोग किसको प्रणाम करेंगे? ये तो पांच दिन पुराना है ना, वो पचास साल से खड़ा है। क्यों? गुण ज्यादा। तो किसको प्रणाम किया जाता है? उम्र को नहीं, गुणों को प्रणाम किया जाता है। तो एक होता है वयोवृद्ध, उम्र में बड़ा है, बूढ़ा है, बुजुर्ग है, और एक है ज्ञान वृद्ध, ज्ञान में बड़ा है, गुणों में गुणी है। ऐसा व्यक्ति को सभी सृष्टि के जन, देवी देवता भी प्रणाम करते हैं। तीर्थम कुर्वन्ति तीर्थानि, ऐसा व्यक्ति जहां चलता है वहां तीर्थ निर्माण करता है। तो श्रील प्रभुपाद से व्यक्ति पूछते थे कि क्या हमको इलाहाबाद जाना चाहिए गंगा में स्नान करने, जाना चाहिए कि नहीं? प्रभुपाद जी कहते नहीं जाना चाहिए। बोले क्यों? बोले जो व्यक्ति गीता स्नान करता है, गीता के पाठ करता है, जो व्यक्ति नाम जप में स्नान करता है, उसको गंगा स्नान की आवश्यकता नहीं है। बोले क्यों? बोले जब गंगा मैया इस पृथ्वी पर प्रकट होने वाली थी तो गंगा मैया ने भगीरथ की प्रार्थना पे उतरने से पहले दो प्रश्न किए कि हे भगीरथ, जब मैं इस पृथ्वी पर प्रकट होंगी तो मेरी इस तेज धारा को संभालेगा कौन? पूरा ब्रह्मांड फैल जाएगा, पृथ्वी को फाड़ करके मैं निकल जाऊंगी, सभी मनुष्य जाति मारी जाएगी। और दूसरा, अगर मैं किसी प्रकार से पृथ्वी पर आ भी गई तो जितने भी पापी लोग मुझ में स्नान करेंगे और अपने पाप छोड़ेंगे तो मैं पवित्र कैसे होंगी? तो इलाहाबाद में कौन है? गंगा। तो मैं पवित्र कैसे होंगी? तो भगीरथ महाराज ने अपने तपस्या शास्त्र बल से उनको उत्तर दिया। कहते हैं गंगे मैया, कुछ समय बाद जब आप इस पृथ्वी पर प्रकट होंगी, आपकी इस तेज धारा को भोलेनाथ शिवजी, जो भगवान कृष्ण के परम भक्त हैं, अपनी जटा में धारण करेंगे और फिर धीरे से उनकी गति को इस पृथ्वी पर भेजेंगे। तो गंगा मैया तीन नामों से जाने जाने लगी। पाताल लोक में भोगवती, पृथ्वी पर भगीरथी और ऊपर के लोकों में मंदाकिनी। एक ही गंगा के तीन नाम, तीन लोकों में बहती, नीचे, ऊपर और पृथ्वी। तो गंगा ने कहा ये तो ठीक है पुत्र भगीरथ, ये वर्णन करो, मेरी पवित्रता का क्या होगा? तो भगीरथ महाराज कहते हैं कि जब हरे कृष्ण महामंत्र जप करने वाले भक्त सब इकट्ठे होकर के स्पर्श करेंगे अपने पैर, तो हे पतित पावनी गंगा, आपको भी वो क्या कर देंगे, पवित्र कर देंगे। तीर्थम कुर्वन्ति तीर्थानि, जो भजन करता है वो पग पग पर तीर्थ बनाता हुआ चलता है। प्रहलाद महाराज इससे महाभागवत है। तो गुणों को प्रणाम किया जाता है। व्यक्ति के गुण उत्तम होने चाहिए, गुणवती, गुणवान। तो इस प्रकार से गुणवान प्रहलाद महाराज संड और अमरक के कहने से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता था, वो तो बस रात दिन भगवान का भजन करते थे। संड और अमरक को हिरण्यकश्यप कहता है अब की बार तुम्हारा सर कलम कर दूंगा अगर इसने कभी भी और दोबारा नारायण का नाम लिया। भगवान का नाम जप करना सरल बात नहीं है। आज जैसे प्रभु जी बता रहे थे कि जो लोग नाम जप करना चाहते हैं वो आज यहां से हमसे एक एक माला ले सकते हैं। माला लो, भगवान का नाम जप शुभ करो। लेकिन कई लोग होते हैं रोज सुनते हैं फिर चले जाते हैं। सात दिन क्या, सात साल क्या, सत्तर साल क्या, सात सौ साल भी सुनाओ तब भी जप शुरू नहीं करेंगे। पता है क्यों? पता है क्यों? बताएं या नहीं बताएं? तो बोलो हरि बोल। तो भी नहीं करेंगे, क्योंकि गीता में भगवान कहते हैं एषां तु अंतगतं पापम जनानां पूर्णकर्मणां ते द्वंद्व विमोर निर्मुक्तं भजते मां दृढ़वताम। मेरा भजन वही कर सकता है जिसमें ये चार चीजें आ गई हो। पहला, एषां तु अंतगतं पापम, जिसके पाप समाप्त हो गए वो माला ले लेगा, और जो नहीं लेगा वो अपने आप समझ जाए वो कौन हो गया। <laughs> हम थोड़ी बोल रहे हैं, लिखा हुआ है।
एशाम तु अंतगतम पापम, जिसके पाप समाप्त हो गए हैं, और जनानाम पुण्य कर्मणाम, जिसके पुण्य उदय हो गए हैं, और कैसा हो गया है? ते द्वंद्व मोह निर्मुक्तम, द्वंद्व से, संसार में द्वंद्व चल रहा है सबके मन में, द्वंद्व और मोह में और मेरा, द्वंद्व मोह निर्मुक्तम, जब ये द्वंद्व से मोह से निर्मुक्त हो जाएगा, भजते माम दृढ़ व्रताम, वो दृढ़ बनकर मेरा भजन करेगा। सरल नहीं है, तो हर आदमी माला पकड़ ले मुश्किल नहीं, कोई कोई व्यक्ति के नसीब में ऐसा होता है। ब्रह्मांड भ्रमिते कौन भाग्यवान जीवा, गुरु कृष्ण कृपा पाए भक्ति लता बीजा। ये भक्ति लता बीज कौन कौन भाग्यवान पाए, भाग्यशाली होता है वो कभी कभी अपने पुण्यों के कारण आके भागवत कथा में बैठ जाता है और भागवत कथा में श्रवण करके उसके पुण्य उदय होते हैं और वो माला ले लेता है। ब्रह्मांड भ्रमिते कौन है भाग्यवान जीव, कोई कोई भाग्यवान होता है जिसका पुण्य उदय होता है और उसको कृष्ण की कृपा से गुरु मिलते हैं और गुरु की कृपा से कृष्ण मिलते हैं। अपनी गोदी में बिठाकर हिरण्यकश्यप पूछ रहा है, बताओ तुम क्या सीखते हो अपनी कक्षा में? तो निडर होकर के कि मेरे पिताजी मुझे मार डालेंगे, इतने बड़े तीनों लोकों पर अपना राज्य करने वाले असुरी, उनको कहते हैं पिताजी मैंने अपनी कक्षा में एक ही चीज सीखी है, क्या? श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पादसेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम साख्यम आत्मनिवेदनम। नौ प्रकार की भक्ति का वर्णन किया प्रहलाद महाराज ने। पांच साल का बच्चा ज्ञान दे रहा है। श्रवणम कीर्तनम विष्णु, श्रवण कीर्तन करो तो किसका करो? विष्णु कृष्ण का करो। स्मरणम पाद सेवनम, पहले श्रवण करोगे फिर कीर्तन करोगे तो स्मरण बनेगा भगवान का। व्यक्ति कहता है भगवान का स्मरण नहीं होता प्रभु जी, मन नहीं लगता है। मन कैसे लगेगा? ध्यान से श्रवण ही नहीं किया कभी। ध्यानपूर्वक श्रवण करो, ध्यानपूर्वक कीर्तन करो, मुंह से बोलो भगवान का नाम जप, उसके बाद स्मरण होता है। और जिसको स्मरण बनेगा पाद सेवनम, भगवान की सेवा करेगा। जैसे कौन करता है पाद सेवनम? लक्ष्मी जी पैर दबाती रहती हैं भगवान के हमेशा, पाद सेवन।
अर्चनम वंदनम, और अर्चनम कौन करेगा? पूजा करने का मौका किसको मिलेगा? सबके घर में मूर्तियां हैं छोटी छोटी भगवान की, लेकिन उसमें मिट्टी का अपार भंडार है। सबकी नाक पे लाल लाल रंग के खून लगा हुआ है, वो क्या कहते हैं, कुमकुम। समझ नहीं आता गणेश जी कौन थे कि पार्वती कौन सी, सब एक जैसे रूप के हैं। ऐसा लगता है हेलमेट लगा के सब लोग स्कूटर पे जा रहे हैं। अर्चनम, अर्चनम की विधि नहीं जानते क्योंकि अर्चा विग्रह का महत्व नहीं पता है कि अर्चन करने के लिए प्रभु अपने विग्रह रूप में प्रकट हुए हैं। सभी भगवान को एक लाइन में बिठा देते हैं, ऐसा लगता है किसी की बैंड बारात बारात, बारात निकल रही, बैंड बाजा बारात है ना। शिवजी खड़े अपने लेके त्रिशूल, दुर्गा जी खड़ी अपने ऐसे, साईं बाबा भी दाढ़ी लेके ऐसे खड़े, कह भी रहे सबका मालिक एक है, वो बेचारे उन्हीं को बिठा दिया, कहे मुझे क्यों बिठाया, फिर भी बिठा रखा, क्या कर, उदास है इसलिए चेहरा उतरा हुआ ऐसे बैठे रहते, उदास, क्या कर सकते। कृष्ण भगवान को भी बिठाया, लड्डू गोपाल, बोले लड्डू गोपाल की पूजा करते हैं, क्या खिलाते हैं? इनको खिलाते चिरौंजी दाना, मक्खन मिश्री खिलाते हैं। आप क्या खाते हो? हम छोले कुलचे खाते हैं। जो कुछ भी खाते हो भगवान को भोग लगा के खाओगे तब तो है कि आपके घर के ठाकुर, मतलब most important person in the house, सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति जो है हमारे घर के, वो ठाकुर जी। ये नहीं कपड़े बदलते हो, हाँ हाँ हर साल जन्माष्टमी में प्रभु जी, हर साल। और आप अपने बोले दिन में तीन बार। प्रभु जी की गाड़ी नहीं बदलती है, बार बार बदलते रहते हैं। और माता जी की साड़ी नहीं रुकती, वो बदलती रहती है। प्रभु की गाड़ी, माता की साड़ी, इसी में संसार घूम रहा है। तो इसलिए क्या करना है? अर्चनम, भगवान कृष्ण का स्थान सबसे ऊंचा होना चाहिए और बाकी सभी देवी देवताओं का दास्य के रूप में नीचे विराजमान। जैसे राजा ऊपर बैठता है और उनकी प्रजा के जो सभी सैनिक होते हैं, सभी राजमंत्री होते हैं, गुरुजन भी नीचे बैठते हैं और राजा ऊपर। ऐसे ही ब्रह्मांड नायक कौन है? कृष्ण, ऊपर बैठने चाहिए और बाकी। लेकिन इसकी मति नहीं होती है। व्यक्ति को लगता है नहीं नहीं इनका भजन करेंगे, कैसे करेंगे, कृष्ण थोड़ी भगवान है, बाकी नाराज हो गए तो, है ना, ये डर तो बना रहता है, नाराज हो गए तो। ऐसे एक व्यक्ति था, ये प्रसंग जब भी आता है तो हमें इसे बताने में आनंद आता है। कई बार मैंने इस कथा को बताया, बट फिर भी बहुत सुंदर कथा है। गांव के दो मित्र थे, एक गरीब हो गया, एक बहुत पैसे वाला बन गया। तो जो गरीब था मास्टर बन गया स्कूल में, वो साइकिल पे जाता था, और जो पैसे वाला बन गया वो गाड़ी में जाता था। गाड़ी में जा रहा था, दूसरे मास्टर को बोला, ओ मित्र हरि बोल, ओ हरि बोल, रुको रुको, कैसे? कहा बहुत बढ़िया। और तुम कैसे ये साइकिल पे? साथ पढ़ते थे, साथ खाते थे, तुम साइकिल पे और हम।
बोले क्या क्या पूजा पाठ करते हो? गाड़ी वाला बोला हम दुर्गा जी की पूजा करते हैं, माँ मुरादे पूरी कर दे हलवा बांटेंगे। माँ मुराद पूरी करती रहती है, हम हलवा के भंडारे करते रहते हैं। और बोले किसी दिन हलवा अगर मुराद पूरी नहीं हुई तो बोले नहीं बांटेंगे। मुराद पूरी करती है माँ तो बांटते हैं। और तुम किसका करते हो? बोला आप उदास मन से बोला हम वो कृष्ण जी का करते हैं। हाँ हाँ हाँ, तभी सुदामा बना देते हैं कृष्ण, सुदामा बना दिया सुदामा तुमको, है ना। तो बड़ा दुख लगा। बोला कौन सी दुर्गा? बोले अष्टधात्री, आठ हाथ वाली दुर्गा ले आओ घर में, सब बंधान धन भंडार भर देगी। अच्छा, ओ गया बाजार में जाकर दुर्गा जी की मूर्ति खरीद लाया, ला करके स्थापित कर दी बीच में, और गोपाल जी को उठा के ऊपर रख दिया आले में ऐसे ऊपर, और नीचे चालू कर दिया माँ मुरादे पूरी कर दे, हलवा बांटूंगे। अगरबत्ती निकाली, भगवान को दिखाते हैं अगरबत्ती निकाल करके लगाई अगरबत्ती, तो देखा धुएं का स्वतः स्वभाव है नीचे से ऊपर की ओर जाना, नीचे से ऊपर जा रहा है, गोपाल जी के नाक के नथुने में जाके टकरा रहा है। तो है ना, मन तो इतने तीस साल ठाकुर जी का हरे कृष्ण जप किया तो छूट थोड़ी जाएगा इसे। तो देख तो रहा है दुर्गा जी को, लेकिन एक निगाह देख रहा है ऊपर। हाँ, देने को तुम्हारे पास कुछ नहीं था, अब बैठे बैठे फ्री का हमारी दुर्गा जी का धुआं सूंघ रहे हो। उतारा नीचे गुस्से में, और ला करके दो रुई के गेंद बनाई ऐसे बॉल, और भगवान की नाक के अंदर ऐसे घुसा दिया। नाक के अंदर घुसाया तो क्या हुआ, तुरंत भगवान गोपाल जी प्रकट हो गए। तो भगवान प्रकट हुए तो हैरान हो गया, आंखों से अश्रुपात होने लगा। कहा अरे प्रभु, इतने तीस साल भजन किया तब नहीं दिखे, आज ये नाक में नथुने में क्या रुई लगा दी, प्रकट हो गए। भगवान बोले तू मुझे पाषाण पत्थर की मूर्ति मानता था, आज तूने मेरे चौसठ गुणों में से एक गुण समझ लिया कि मैं सूंघ भी सकता हूं। पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। पत्र, पुष्प, फल और जल ये दे दो, लेकिन कैसे? यो में भक्त्या, भक्ति होनी चाहिए, एहसान नहीं होना चाहिए। खाओ खाओ मजे लो, काजू खाओ, रईस के घर पे आए हो खाओ, और सब कुछ देने वाला है। आपको इंटेस्टाइन कैंसर दे देगा, फिर आप ही नहीं खा पाओगे काजू जो खिला रहे थे, क्या करो।
तो इसलिए अहंकार में मत रहो कि मैं खिलाता हूं, वो खिलाने वाला है, सबको खिलाता है। प्रहलाद महाराज इस बात को जानते हैं, इसीलिए श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम साख्यम आत्मनिवेदनम। श्रवणम, श्रवण के आचार्य बताए गए हैं कौन? कौन है श्रवण के आचार्य? परीक्षित महाराज। क्यों? सात दिन सात रात तक भागवत कथा को बिना पानी पिए सुना। आप लोग तीन घंटे में कितना पानी पीते हो? छह बोतल। कई कई तो ग्लूकोज की ड्रिप लगा के बैठ जाते हैं। कह रहे कहाँ ध्यान चला जाए कथा में, वो पानी पीना भूल गए तो ड्रिप लगा के। सात दिन सात रात तक पूछा नहीं पानी। चौथे दिन शुकदेव गोस्वामी ने पूछा, परीक्षित पानी पियोगे, प्यास नहीं लगी, जल लोगे? परीक्षित कह, कहते हैं अरे जल के कारण ही तो यह स्थल मिला है। जल था, जल की अभिलाषा थी, इसीलिए तो मुझे श्राप मिला, अब और जल की अभिलाषा नहीं। और कीर्तनम के आचार्य हैं शुकदेव गोस्वामी। सात दिन सात रात तक क्या किए? सुनाए, बोलते रहे, थके नहीं। हम लोग थक जाते हैं। प्रजल्पा करा लो हमसे, फिल्मी बातें करा लो, पूरी रात गुजार देंगे, लेकिन भक्ति की बात करने में बहुत मुश्किल लगता है। वो कैसे करेंगे? श्रवणम कीर्तनम स्मरणम। और स्मरण के आचार्य है कौन है? स्मरण के आचार्य प्रहलाद महाराज, जिनका चरित्र चल रहा है। प्रहलाद महाभागवतो महाआत्मनि महाज्ञानी प्रहलाद। ऐसे प्रहलाद हमेशा स्मरण करते हैं भगवान का। कैसा स्मरण करते हैं? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ऐसा है प्रहलाद महाराज का चिंतन स्मरण। भगवान कृष्ण की लीलाओं की स्फूर्ति होती है। हमारे षट गोस्वामी वृंदावन में जब भजन करते हैं गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय में, उनको रात दिन भगवान कृष्ण की लीलाओं का स्मरण करने से स्फूर्ति होती है। लगता है मैं लीला में प्रवेश कर गया हूं। इसके उत्तम आचार हैं स्मरण के प्रहलाद महाराज। सुंदर स्मरण, ऐसा स्मरण होना चाहिए रात दिन ये भजन चलते रहे मन के अंदर।
हिरण्यकश्यप ने विचार किया क्यों नहीं इस प्रहलाद को समाप्त कर दिया जाए, अब ये हमारे बस की बात नहीं, मार दो। क्या करें? कहा सिपाहियों से हाथी के पैर के नीचे ले जाकर इसका सर फोड़ दो। हाथियों को लाया गया और नीचे उस बच्चे को रखकर बालक प्रहलाद को ऊपर से क्या किया, हाथी का पैर रखवाया गया। लेकिन प्रहलाद ने यह भी नहीं कहा ऐसा आप क्यों कर रहे हैं। हम क्या कहते हैं, थोड़ी सी परेशानी आए मैनेजमेंट की, अपने जीवन मैनेज करने की, सेल्फ मैनेजमेंट, और तुरंत आरोपण करते किसको? भगवान। प्रभु जी भगवान ऐसा क्यों कर रहा है हमारे साथ? अरे भगवान थोड़ी कर रहा है, भगवान तो रक्षक है। केशव धृता शुकर रूपा जय जगदीश हरे। वही केशव, वही कृष्ण नरसिंह बन के आते हैं, वही कृष्ण वराह बन के आते हैं। सिंहाचलम पूरे भारतवर्ष में एक स्थान है जहां पर एक ही विग्रह में दोनों भगवान के अवतार दिखाई देते हैं। तो एक राजा थे जिनको बाद में सिंहाचलम के, उनको पता चला कि ऐसा एक दर्शन है, उनको वो मूर्ति प्राप्त हुई। लेकिन जब वो मूर्ति उनको प्राप्त हुई तो भगवान की आकाशवाणी हुई कि ये मूर्ति सिर्फ कठिन तपस्या करने वाले भक्तों को दिखनी चाहिए, सबको नहीं। इसलिए पूरे वर्ष सिर्फ अक्षय तृतीया के दिन उसका दर्शन होता है, बाकी दिन पूरे वर्ष उसके ऊपर चंदन का लेप रहता है। अगर आप जाएंगे तो आपको लगेगा जैसे शिवलिंग है, लेकिन अक्षय तृतीया के दिन चंदन को तोड़ा जाता है और चंदन तोड़कर अंदर से वराह, नरसिंह और नर, ये तीन नर नीचे हैं, नरसिंह की पूंछ है और मुख में वराह भगवान है। ये सिंहाचलम में दर्शन होता है। तो इसे प्रहलाद की रक्षा करी। सांपों के कुंड में छोड़ दो इसको, नहीं मरता है तो। सांपों का कुंड था, भरे पड़े हैं सांप, उसमें छोड़ दिया। अभी सांप देखकर आपके छोटे बच्चे के पास सांप आए तो बच्चा ज्यादा घबराएगा और आप उससे ज्यादा घबराएंगे, है कि नहीं? लेकिन प्रहलाद को अपने प्रभु पर रक्षा करने का भरोसा है। रक्षति ते कृष्णा न रक्षति ते कृष्णा, रक्षा करेंगे तो भी मेरे प्राण कौन है? कृष्ण। और रक्षा नहीं करेंगे तो भी मेरे प्राण कौन है? आप लोग पंखे के नीचे सोते हैं कि नहीं सोते हैं? कितने लोग सोते हैं पंखे के नीचे? जरा हाथ खड़ा कर। अच्छा, आपने कभी सुना है पंखा गिर जाता है तो आपका गिर सकता है कि नहीं? फिर क्यों सोते हो, डर नहीं लगता? ये भरोसा है कि गिरेगा। ऐसे ही कृष्ण पे भरोसा होना चाहिए। गिरता है वो मर भी जाते हैं, लेकिन उनका भरोसा है कि दूसरा पंखा लगा लेते परिवार वाले, कि कभी भी कृष्ण मेरी रक्षा करना छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा, जो दूसरी मंजिल पे रहता है उसको डर नहीं लगता कि अगर भूकंप आएगा तो मैं पहली मंजिल पे चला जाऊं? और जो पहली मंजिल पे रहता है उसको डर नहीं लगता कि भूकंप आएगा, धरती धंस जाएगी तो मैं ग्राउंड फ्लोर में चला जाऊं? और ग्राउंड वाले को डर नहीं लगता कि मैं नीचे चला जाऊं? क्यों डर नहीं लगता है? डर क्यों नहीं लगता है? क्योंकि उसको भरोसा है सीमेंट के ऊपर कि अच्छा कॉन्ट्रैक्टर लिया था, अच्छा सीमेंट लगाया। सीमेंट पे भरोसा है, पंखे पे भरोसा है, लेकिन कृष्ण पे भरोसा नहीं। रक्षति ते कृष्ण, न रक्षति ते कृष्ण। कृष्ण रक्षा करे तो भी हमारे प्राण प्रिय हैं, रक्षा न करें तब भी कृष्ण हमारे प्राण प्रिय। ये भरोसा प्रहलाद हमको देते हैं। चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, अश्लिषाय वा पादरातम पिनुष्ट माम आदर्श नाम नाम रहता करुत वा यथा तथा वा विदधातो लंपटो मत प्राणाथस्तु स एव नापरः। यथा तथा विधातो लंपटो, हे लंपट, हे कृष्ण, अनेक प्रकार के लीलाएं करने वाले, आप मेरी रक्षा करें ना करें, आप मेरा को आलिंगन करें या मुझे धिक्कार कर दे, लेकिन आप सदा के लिए कौन है? मत प्राणनाथ अस्तु स एव नाप्रह। आप मेरे कौन है? प्राणनाथ हैं, जगन्नाथ हैं, गोपीनाथ हैं। लेकिन जिनको भरोसा नहीं है, एक भरोसो तेरा कौन? कृष्ण। वो फिर जाते हैं साईं बाबा का भजन कर लेते शायद कुछ काम बन जाए, चलो दुर्गा जी का कर लेते कुछ काम बन जाए। एके साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। तैतीस करोड़ देवी देवता है, पूछ सकते हो एक जीवन में? रोज भी एक की पूजा करोगे तो तैतीस करोड़ वर्ष का जीवन तो है नहीं, सौ वर्ष का है, तो बाकी के जो रह गए वो नाराज हो जाएंगे, हमारा तो किया नहीं। अच्छा, पेड़ में पानी डालना हो तो कहां डालेंगे? जल में, उसकी जड़ में, या फिर पत्तियों में? तो कृष्ण कहते हैं अहम मूलम, मैं जड़ हूं, मुझ में पानी डालोगे तैतीस करोड़ देवी देवता प्रसन्न होते हैं। जब कृष्ण का नाम भजते हैं तो शिवजी दोनों हाथ उठा के नाचते हैं। जब कृष्ण का नाम भजते हैं दुर्गा जी दोनों हाथ उठा के नाचती हैं। जब कृष्ण का नाम भजते हैं गणेश जी नाचते हैं। जब कृष्ण का नाम भजते हैं साईं बाबा नाचते हैं। सारे नाचेंगे, लेकिन क्या करना होगा? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे।
बहुत गालियां दी शंड और अमरक को, तुम्हारे बस का कुछ नहीं है, इसे मार नहीं पा रहे हो। एषां में बहुवा सुधयुक्तो वधो उपाया च निर्मितः। इसको मारने का कोई उपाय ढूंढो। ते ते द्रोही असत धर्मा मुक्त स्वेन एव तेजसः। मुझे अजीब लग रहा है कि कौन सी शक्ति इसकी रक्षा कर रही है, कौन है इसके साथ। अपनी बहन होलिका से कहा, होलिका तुम्हें तो ब्रह्मा से वरदान मिला है कि तुम अग्नि के कुंड में एक शॉल चादर पहन के बैठ जाओ तो अग्नि समाप्त हो जाएगी, लेकिन तुमको रंच मात्र भी फर्क नहीं पड़ेगा। होलिका क्या तुम प्रहलाद को मार सकती हो? आसुर की भाई बहन भी आसुरी, बकासुर की बहन पूतना, ऐसी हिरण्यकश्यप की बहन भी आसुरी होलिका। हाँ हाँ मैं करूंगी। बुआ अपने ही भाई के बेटे को मारने जा रही है, उठा करके गोदी में बिठा लिया। प्रहलाद फिर भी कुछ नहीं बोल रहा, ऐसा क्यों कर रहे हो? लेकिन हम सारा दिन क्वेश्चन पूछ रहे हैं, why me, why me, मेरे साथ ही क्यों प्रभु कृष्ण, मेरे साथ ऐसा क्यों, why me? Prahlad नहीं पूछते क्योंकि स्मरण में भगवान है, रक्षा करने की भरोसा है। लेकिन प्रहलाद को भरोसा है भगवान पे, उनको फर्क नहीं पड़ता कहीं भी रखा जाए। होलिका की गोदी में बिठा दिया गया और क्या किया, चादर पहन के होलिका बैठ गई और प्रहलाद अपनी आंखें बंद करके बैठ गए और क्या बोल रहे हैं, नारायण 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 नारायण। और थोड़ी देर बाद होली में आग लगी और क्या हुआ, होलिका जल गई, लेकिन प्रहलाद को रंच मात्र भी असर नहीं पड़ा। कृष्ण को ने कहा, नारद मुनि युधिष्ठिर को कहते हैं, कृष्ण की कृपा से प्रहलाद को ऐसा लग रहा था कि मैं खेत में बैठा हूं और सुहावनी मंद बयार बह रही है। ये रक्षा। कोई भी परेशानी आए, हरे कृष्ण महामंत्र का जप करो, आपका दुख सुख में परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन ऐसा हम करते नहीं है। थोड़ा सा दुख आता है तो जो जपने वाले हैं वो भी छोड़ देते, बोले प्रभु जी आज टाइम नहीं मिला, आज परेशानी आ गई थी। वो परेशानी जाएगी कैसे? स्मरण, भजन, कीर्तन। भजन कीर्तन करने से परेशानी चली जाती है। उन्होंने कहा अगर इसको होलिका नहीं मार पाई, आप लोग भी होली जलाते हैं ना हर वर्ष, होली जलाते हैं कि नहीं? और उसमें जोर से बोलते हैं होलिका मैया की, नहीं बोलना चाहिए, और राक्षसी थी उसकी जय बोलते हैं। हिंदुस्तान में लोगों को कुछ मालूम ही नहीं है, बेचारे भोले भंडारी है सारे। होलिका मैया की, और फिर बोल रहे थे।
भेड़ चाल। और घर में कुछ लोग तो होलिका मैया की राख उठा के ले आते हैं, बोले घर में रखना चाहिए, शुभ होता है, राक्षस की चिता की राख। प्रहलाद का स्मरण करना चाहिए। होली के ऐसे उत्सवों में जोर जोर से क्या बोलना चाहिए? भक्त प्रहलाद की, भक्त शिरोमणि प्रहलाद महाराज की, ऐसे बोलना चाहिए। ये नहीं होलिका मैया की, और फिर बोल दिए, और पीछे वाला बोला प्रभु मैं नहीं बोला। होलिका मैया राक्षसी है, आसुरी। सांपों के पिंड में भेज दिया तो क्या लगता है, सांप की गर्दन देख के कृष्ण को लगता है अरे श्याम सुंदर। सांप को देख के कृष्ण याद आ रहे हैं। आपको आएंगे सांप देख के, आप कहोगे उई मां, मां याद आती है। और सांप ने डस लिया तो कहते अंत काले च मामे विस्मरण मुक्त व कलेवरम। सांप ने डसा तो क्या बनोगे? सांप। तो अंत में क्या याद आना चाहिए? कृष्ण। अंत नारायण स्मृति, अंत में नारायण की स्मृति बननी चाहिए। यही जीवन की बस कार्य है। मनुष्य जीवन का एक ही काम, अंत काल में भगवान का स्मरण हो। लेकिन मनुष्य कैसा है? <laughs> स्मरण नहीं करता। एक बार एक व्यक्ति जंगल से जा रहा था और जंगल में एक रस्सी पड़ी थी, जानवरों को बांधने के लिए डालते हैं ना, देखिए टीवी में तो देखी होगी। जानवर को बांधने के लिए क्या डालते हैं? रस्सी डालते हैं, जाल बनाते हैं। वो जाल बिछाया था शेर आदि को पकड़ने के लिए शिकारी ने, और पेड़ से बांधा था। और भागता हुआ एक आदमी आया जंगल में, पीछे उसके कौन पड़ा था? शेर। अपने को बचाते बचाते जा रहा था और जाल में पैर पड़ गया, जाल खिंचा और ऊपर लटक गया, उल्टा, सिर नीचे पैर ऊपर। और जिधर लटका है उधर खाई है, पेड़ के किनारे पेड़ है, पेड़ के इधर खाई है, और खाई में एक बैठा है सांप, विषैला, शेषनाग जैसा। नीचे उतरता है तो शेर खड़ा है, अगर नीचे गिरता है तो सांप बैठा है और उल्टा लटका हुआ है। और अभी ध्यान से देखता है तो दो चूहे हैं, एक सफेद एक काला, वो धीरे धीरे रस्सी को कुतर रहे हैं, कुट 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 कुट। अब बताओ ऐसी अवस्था में क्या होना चाहिए? क्या होना चाहिए बोलो तो?
बस यही समझ में आया इतने दिन में। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। ये भजन होना चाहिए, लेकिन क्या करता है, उल्टा लटका है। इसमें जो ये शेर पीछे पड़ा है, ये वो कर्म है जो आपको भगा करके इस संसार में उल्टा लटका देते हैं। बच्चा पैदा होता कैसे होता है? सिर नीचे पैर ऊपर, ऐसे लटका हुआ है। कर्म पीछे भागे, उल्टा लटका दिया, जन्म हो गया। और अब जन्म हुआ है तो क्या होगा? जातस्य ही ध्रुवम मृत्यु, जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है। और नीचे सांप बैठा है मृत्यु रूपी, और चूहे सफेद और काले कौन है? दिन और रात, सूरज और चंद्रमा, टक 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 टक। कभी ध्यान से सुनेंगे ना, ये दिल की घड़ी रुक जाएगी। समय बीत रहा है, मैंने आज भजन नहीं किया, मैंने आज शास्त्र नहीं पढ़े, मैंने आज कुछ कीर्तन नहीं किया, प्रभु का दर्शन नहीं किया, प्रसाद नहीं खाया, मेरा जीवन व्यर्थ हो गया। लेकिन हम कैसे हैं? उस व्यक्ति जैसे हैं, उल्टा लटका था। उसी पेड़ पर मधुमक्खी का छत्ता था, जहां से मधुमक्खी का रस बूंद बूंद गिर रहा है और इसके मुंह में आके गिर रहा है, जीभ में, और चाट रहा है। शहद अच्छा है। ये नहीं दिख रहा पीछे शेर है, ये नहीं दिख रहा सांप है, ये नहीं दिख रहा कि रात दिन कट रहे हैं, लेकिन शहद चूस। ऐसी हम हैं। कर्म क्या किए भूल गए, आगे मरने वाले हैं भूल गए, समय कट रहा है भूल गए, मजे ले रहे हैं किसके? उल्टे टंग करके दुखों में। एक छोटी सी फैक्ट्री लगा ली, शादी हो गई, बच्चा पढ़ा लिख गया, क्या शहद चूस रहे। किसी भी पल रस्सी कटेगी, कहां जाएंगे? नीचे गड्ढे में। क्षण भंगुर जीवन की कलिका, कल प्रात में जाने खिले ना खिले। ये क्षणभंगुर जीवन की कलिका, कली होती है, क्षणभंगुर है, एक दिन खिलती है, दूसरे दिन मुरझा जाता है पुष्प। आप लोग भी बदलते हैं रोज रोज नया फूल, प्रभु बदलवाते हैं कि नहीं? क्षण भंगुर जीवन की कलिका, कल प्रात में जाने खिले ना खिले। मलयाचल की ये मंद हलहर, सुगंध समीर चले ना चले। मलयाचल पर्वत है, कहाँ है मलयाचल? कहाँ है बता सकते हैं? हाँ, कहाँ है?
मलेशिया। मलयाचल की ये मंद लहर, मलयाचल खुशबू की लहर चलती है। कुछ लोग बताते हैं कि जहां चंदन के पेड़ अधिक हैं, मलय पर्वत उड़ीसा, वहां पर मलयाचल पर्वत से ही बहती है जब सुगंधित चंदन की लहर। हर आदमी चाहता है चंदन का सोप, चंदन की अगरबत्ती, चंदन का तिलक, वो चंदन में खुशबू है, वो महर बहती है। लेकिन मलयाचल की ये मंद लहर कल प्रात में जाने चले न चले, कल हो सकता है चले ना चले। कलिकाल कुठार लिए फिरता, तन कोमल चोट झिले न झिले। कलिकाल कैसा है, इंतजार कर रहा है कुल्हाड़ा लेके। आप तो खा रहे हो अपना कचौड़ी, गुलाब जामुन, केसर का दूध पी रहे हो, और कलिकाल बाहर खड़ा कुल्हाड़ा लेके, तू बाहर निकलो टप, और कितने लोग मर जाते हैं। बोले अच्छे खासे निकले रोड पर, और बोले काम के सिलसिले में दिन भर गए, और शाम को खबर आई प्रभु जी के दिन भर गए, समाप्त। कलिकाल कुल्हाड़ लिए फिरता, कुल्हाड़ा लेकर के मृत्यु का खड़ा है, कभी भी टक कट जाएगा। कलिकाल कुल्हाड़ लिए फिरता, तन कोमल चोट झिले ना झिले। कोमल तन है ना, क्या लगाते हैं इसमें? हाँ जी, क्या लगाते हैं? चंदन, सोप, लक्स, लोरेल बालों में, गार्नियर, अभी हमें भी याद हो गया दो तीन दिन में, लैक्मे, और कल एक बता रही थी माता जी, मैक में, लैक्मे, मैक में, डेक में, जो भी है सब लगा के क्या करते हैं, कोमल तन को तैयार करते हैं खूबसूरत। लेकिन जब कुल्हाड़ा आता है, तन चोट झिले ना झिले, झिलती नहीं है, ऐसे लगता है। आप जानते हैं आपके शरीर में क्या है, क्या है? हाँ जी, मल, मूत्र, पीप, पस, मज्जा, खून, हड्डी। ये एक पॉलीथीन में बंद रखी हो तो गले लगाओगे? और बच्चों को लगाया, मेरा बच्चा, मेरा लल्ला, मेरी पत्नी, मेरा पति, मेरी माँ, मेरा पिता। क्यों लगाते हैं? क्योंकि उसके ऊपर भगवान की अहित की कृपा में ये चमड़ी मिल गई है, स्किन। चमड़ी में अगर थोड़ा सा कट लग जाए तो आकर के कौन सा जानवर बैठता है, कौन सी चीज बैठती है, वस्तु, जीव जंतु? हाँ, मक्खी। मक्खी कहाँ बैठती है? गंदगी पे बैठती है। तो शरीर के अंदर से क्या निकला, तभी तो मक्खी बैठी, क्योंकि अंदर क्या भरा है? गंदगी। और उस गंदगी को रोज तैयार कर करके लाते हैं। भगवान की अहेतुकी कृपा है कि ऊपर से ये लगा दिया। अगर ये स्किन ना होती, ये चमड़ी ना होती, तो चलते चलते गिद्ध, कौए, पक्षी नोच नोच के हमारी बोटियां खा जाते और मरने के बाद वही होता है। लेकिन इतना कुछ सुनने के बाद भी क्या होता है? रट ले उस जिव्या कृष्ण का नाम, अंत समय में हिले ना हिले। रट ले ओ जिव्या कृष्ण का नाम, अंत समय में हिले ना हिले। क्या बोलना चाहिए? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे रामा राम राम हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna. ये भगवान का भजन कल प्रात में जाने, हिले ना हिले तो आज ही हिला लो, लेकिन आज भी नहीं हिलाते, ऐसे मुंह करके बैठे ऐसे। गुलाब जामुन में फट से खुल जाएगा बा, और हरि नाम है उप, कोई बात नहीं, कलिकाल कुल्हाड़ लिए खड़ा है, गर्दन कटेगी तब याद आएगा राम नाम राम नाम। बोले अब क्या फायदा, अब तो कट गई, अब कोई फायदा नहीं। पिता ने देखा पुत्र के साथ चिता जलाने के लिए मृत व्यक्ति को ले जा रहे हैं शमशान घाट, और बोलते जा रहे हैं क्या? राम नाम राम नाम। सत्य है राम का नाम, कृष्ण का। पुत्र ने पिता से पूछा, पिताजी किसको ले जा रहे हैं? बोले एक व्यक्ति मृत है। अच्छा मृत है तो सुन नहीं सकता? पिता बोला नहीं। तो बोला किसके लिए बोल रहे हैं जब सुन ही नहीं सकता?
तो बोले बेटा यही विडंबना है संसार की, जो ऊपर लेटा है वो सुन नहीं सकता और जो बोल रहे हैं वो समझ नहीं सकते कि राम का नाम ही। अच्छा आपके घर में शादी हो, हमें बुलाओ और हम कीर्तन करें, राम नाम सत्य है जी, राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है जी, राम नाम सत्य है, तो कोई तकलीफ है? कह रहे हाँ तकलीफ है। क्या तकलीफ है? कि राम का नाम तभी मृत्यु के समय सत्य है। बर्थडे हो बच्चे का, बेटे हमारे बेटे का जन्मदिन है, बेटा राम नाम सत्य हो जाए, राम नाम सत्य हो जाए, तो कैसा लगता है? राम नाम सत्य मतलब मर जा। ना तो ये जानते हैं कि ना कोई जन्म लेता है ना कोई मरता है, हम सब आत्मा है। ना ये जानते हैं कि शरीर का नाम है मरण धर्मा, रोज रोज मर रहा है, फिर भी राम का नाम सत्य तब समझ में आता है जब कलिकाल कुल्हाड़ से हमारी गर्दन को काट देता है। प्रहलाद महाराज समझते थे, इसलिए सदा नारायण भगवान का भजन करते थे। सतयुग में नारायण का भजन होता था, लेकिन कलयुग में हरे कृष्ण महामंत्र। लोग बोलते हैं अच्छा अगर तब नारायण था तो अभी नारायण नहीं है। है। आज से कई वर्ष पूर्व पेनिसिलिन नाम का एक इंजेक्शन आता था, आता था हाँ या ना? क्या होता है पेनिसिलिन? एंटीबायोटिक, उससे बैक्टीरिया मारे जाते हैं, है कि नहीं डॉक्टर साहब? डॉक्टर बैठे हमारे। लेकिन पेनिसिलिन तब काम करता था, आज अगर किसी को इंफेक्शन हो जाए तो पेनिसिलिन काम करेगा? क्या देना पड़ेगा? एमोक्सिसिलिन, है कि नहीं प्रभु जी? Third generation. तो नारायण का नाम सत्य है, भजन करो, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, वो भी सही है, लेकिन वो पेनिसिलिन की तरह है, सतयुग में असर करता है। कलयुग के बीमारी के लिए चाहिए एमोक्सिसिलिन। कौन सा? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हिरण्यकश्यप को बहुत क्रोध आता था। उसने पूछा अच्छा ये बता, तू नारायण नारायण बोलता है, तेरे भगवान रहते कहाँ हैं? जानता है एड्रेस? आपको मालूम है एड्रेस कहाँ रहते हैं? हाँ, वो कह रहे मन में, सुना ही नहीं दे रहा। कहाँ रहते हैं? हर जगह। अच्छा, और कहाँ रहते हैं? गोलोक धाम। और कहाँ रहते हैं? हृदय में। और कहाँ रहते हैं? कण कण में। और मंदिर मूर्ति में नहीं होते, वहां भी, भी होते हैं। अच्छा, और कहाँ होते हैं?
उन्होंने कहा स्थावर जंगम देखी तार देखे मूर्ति। स्थावर हो या जंगम हो, चलने वाली हो या ना चलने वाली हो, भगवान की पराशक्ति और अपराशक्ति से इस संसार में विषय वस्तु प्रकट होती है। जीव पराशक्ति है, निर्जीव अपराशक्ति है। उसी से संसार में सब कुछ प्रकट हुआ है। जो चलता दिखता है वो पराशक्ति है, आत्मा। जो शरीर मर जाता है पंचभौतिक, वो अपरा। लेकिन संसार में लोग समझते नहीं है। प्रहलाद जानते थे, उन्होंने पूछा कहाँ है भगवान? है तेरा भगवान मेरे आसपास? कहाँ है, कहाँ है? बोले मोह में, तो में, खड़क में, खंभ में, मुझ में भी है, आप में भी है, इस तलवार में भी है और खंभे में भी है। मोह में, तो में, खड़क में, खंभ में, जित देखो उत राम ही राम। जहां देखोगे वहां राम ही राम। अच्छा, हर जगह राम का नाम है, हर जगह विष्णु है। विश्व के हर अणु में जो विराजमान है, इसीलिए उसका नाम है विष्णु। विश्व के हर अणु में विराजमान है। अच्छा, तलवार लेके पूछा क्या खंबे में भी है, मेरे राजमहल में भी है? प्रहलाद कहते हैं हाँ है। तो बताइए था कि नहीं था भगवान? प्रहलाद के लिए भगवान बताइए खंबे में थे कि नहीं? आपके लिए होंगे इस खंबे में? होंगे कि नहीं? हैं? तोड़े आज बिट्टू जी पकड़ लेंगे। हाँ, गोली से मार देंगे। तो आज निकलेंगे कि नहीं खंबे से? निकलेंगे। प्रहलाद जैसा बनना पड़ेगा। भगवान खंबे में थे नहीं, ऐसा नहीं था भगवान खंबे में थे, बैठे थे, इंतजार कर रहे थे खंबे के पीछे, ये मारे तलवार, हाँ, ऐसा नहीं था। भगवान नहीं थे उस जगह, लेकिन उस भक्त की रक्षा करने के लिए भगवान खंबे से प्रकट हुए। सत्यम विधातुम निज भृत भाषितम व्याप्तिम चा भूतेषु अखिलेषु चात्मनः अदृश्यत अति अद्भुत रूपम उद्दहन स्तंभेन साभ्यम न मृगम न मनुषम। उस दास प्रहलाद की रक्षा करने के लिए भगवान स्तंभे सभाया, स्तंभ के अंदर प्रवेश करते हैं। जैसे रुक्मणी विवाह के दिन यहां पर रुक्मणी भी आएंगी और कृष्ण भी आएंगे, लेकिन वो अभी है नहीं, दिख रहे हैं, लेकिन आएंगे। कहां से आएंगे? आपको दिखाने के लिए। ऐसे ही कुछ ही क्षण पहले जब भगवान जान गए कि अब प्रहलाद की रक्षा करने का समय फिर से आ गया है, भगवान खंबे के अंदर प्रवेश किए और फिर खंबे से प्रकट हुए। लोग बोलते कृष्ण को प्रकट करने वाले मां कौन, पिता कौन? तो ये जो नरसिंह भगवान प्रकट हुए, इनकी मां कौन? खंबा। पिता कौन? और खंबा, घणी खंबा।
पिता कौन? खंबा। माता कौन? खंबा। माता धाता पिता पितामह सब मैं हूं। फिर क्यों डरने की बात है? लोग पूछते हैं अच्छा कृष्ण भगवान पिताजी हो गए, ठीक है ठीक है समझ गए, तो माताजी कौन? हर व्यक्ति अपनी भौतिक बुद्धि लगाता है। माता भी मैं हूं, पिता भी मैं हूं, पितामह दादा भी मैं हूं, और धाता रक्षा करने वाला भी मैं हूं, पालने वाला भी मैं हूं। गीता में भगवान ने कहा आदि पुरुष गोविंद, गोविंद भगवान का नाम है, ओरिजिनल नेम गोविंद भगवान का। सर्व आकर्षण करता इति कृष्ण, कृष्ण नाम भगवान का। सर्व आनंद प्रदान करने के कारण राम भगवान का नाम। कुछ ज्ञान नहीं नहीं है लोगों को, और सुनाओ तो क्वेश्चन करते ऐसा कैसे होता है। शास्त्र युक्ति है, भगवान माता पिता दोनों खुद स्वयं में है। तो कैसे भगवान प्रकट हुए? उसने कहा हर जगह सत्यम विधातुम, ये सत्य बात है कि विधाता हर हर कण कण में विराजमान है, लेकिन मेरे लिए क्या होगा? स्तंभेन संभाया, मेरे लिए स्तंभ में चले जाएंगे। किस रूप में? न मृगेम चा न मनुष्यम, ना ही जानवर होंगे ना ही मनुष्य होंगे। और उस रूप में भगवान जैसे ही हिरण्यकश्यप ने अपनी तलवार निकाल के कहा क्या इस खंबे में है, तो क्या हुआ? जैसे ही खींच करके मारा, तुरंत भगवान ने प्रवेश किया और उस खंबे के अंदर से नरसिंह रूप लेकर के भगवान प्रकट हुए। बोलो Narasimha dev भगवान की। और जैसे ही Narasimha dev भगवान प्रकट हुए, भगवान के प्रकट होते ही भगवान का रूप देखने लायक था, विकराल, आधे नर आधे सिंह। उनके जो बाल उड़ रहे थे वो पंखे से नहीं उड़ाए जा रहे थे, नाटक में उड़ाते जैसे पंखे से बाल। भगवान का सर जो था वो बादलों को टकरा रहा था, पृथ्वी से ऊपर बादल, इतनी हाइट, कद इतना लंबा, और बाल उड़ रहे हैं हवा से ऐसे, ऐसा लग रहा है पूरे ब्रह्मांड में कालक छा गई है, है ना? और ऐसे भगवान खूंखार उग्र नरसिंहा, श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय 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 Narasimha dev, प्रहलादे से जया पद्मा मुखा पद्मा भृंगा। नरसिंह भगवान, श्री नरसिंहा जय नरसिंहा भगवान प्रकट हुए। ये नरसिंह कौन है? जो गणेश को शक्ति देते हैं विघ्न हरने की, हम सबको शक्ति देते हैं विघ्न हरने की, और हम सबके विघ्न हरते हैं। हर एक के घर में गणेश का फोटो हो ना हो, नरसिंह का अगर फोटो होगा, इस बात की गारंटी है कि भगवान आपकी रक्षा अवश्यमेव करेंगे।
हिरण्यकश्यप ने मन ही मन कहा, अरे लगता है विष्णु मेरा वध करने के लिए आ गया है, छोड़ूंगा थोड़ी, शक्तिशाली हूं। भगवान पे कूदा मारने के लिए, ऐसे थोड़ी मर जाऊंगा, त्रिलोक में मेरा राज्य है, शक्तिशाली, त्रिलोक में मेरा राज्य है, ऐसे थोड़ी मर जाऊंगा। आया सामने, भगवान ने उसके साथ लीला करी, थोड़ा वो मारता था, थोड़ा भगवान अपनी कुमोद की गदा मारते थे। कभी भगवान गिरते थे, कभी वो गिरता था। लोग पूछते हैं भगवान क्यों गिरते थे, क्या हिरण्यकश्यप में शक्ति ज्यादा थी? ज्यादा थी क्या, फिर क्यों गिरता था? जैसे एक बहुत बड़ा सुप्रीम कोर्ट का जज है, वो जब अपने घर जाता है तो अपने बच्चे से कहता है मेरी पीठ पर बैठ करके मैं घोड़ा बनता हूं, तू पीठ पे सवारी कर। और सुप्रीम कोर्ट के जो जज के लॉयर्स हैं, एडवोकेट हैं, वो क्या कहते हैं, जज साहब से एक फाइल पे साइन कर साइन साइन कराना था फाइल के ऊपर। घर आते हैं, पत्नी से पूछते हैं जज साहब हैं, कहाँ हैं, कहाँ हैं? बोले वो घोड़ा बने हुए हैं। तो ऐसे ही कृष्ण ब्रह्मांड नायक हैं, लेकिन बच्चों के साथ लीला करने के लिए घोड़ा गाड़ी बन जाते हैं, अपने ऊपर ग्वाल बालों को बिठाते हैं, गोपियों का माखन चुराते हैं। जैसे एक सुप्रीम कोर्ट का जज अपने घर में पिता बनकर अपने बेटे को, अपने नाती को दादा बनकर अपनी पीठ पर बिठाकर घोड़ा बनता है। कभी कभी बच्चा छोटा सा घूसा मारता है ऐसे, तो दादा भी कहता है मैं भी मारूंगा, दोनों में लड़ाई शुरू होती है, आ, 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 ऐसे खेलते हैं, आ मेरे लग गई। तो क्या लगती है दादा को, पिता को लगती है, माँ को लगती है? ऐसे कृष्ण जब नरसिंह रूप रख के आए, हिरण्यकश्यप के साथ खेल रहे हैं, माँ आ, दोनों दोनों एक दूसरे को मार रहे हैं, धड़ाम से वो गिरता है, धड़ाम से वो गिरता है, दोनों हंसते फिर खड़े होते हैं। है कौन? भगवान का द्वारपाल ही तो है। जय विजय खेल रहे हैं, उसका लीला कर रहे हैं, ड्रामा चल रहा है। उसके बाद हिरण्यकश्यप के जो सैनिक थे उनको लगा अरे हम पैसे पीछे रह जाए, सब आए भगवान की ओर। भगवान ऐसे करते थे, जैसे विकराल रूप उग्र रूप दिखाते थे सब डर के पीछे भाग जाते थे और गिर जाते थे। उठा उठा के भगवान फेंक देते थे सबको। नाखून निकले हुए बड़े बड़े, शेर के जैसे बाल लहरा रहे हैं बादलों में, बड़ा भयानक रूप, उग्र रूप लिया भगवान। हिरण्यकश्यप को पकड़ लिया, सभी देवी देवता कांप रहे हैं ऐसे। जब भगवान को धक्का लगता है आ, तो हिरण्यकश्यप को धक्का लग के जब विष्णु गिरते हैं नरसिंह रूप में कृष्ण, तो सभी देवी देवता के पैर कांपते हैं, कह रहे अरे अब ये विष्णु को मार देगा तो हम कहां जाएंगे। देखो क्या बुद्धि है, संसार की रक्षा करने वाले देवता जो है वो कृष्ण जो सबकी रक्षा करता वो एक खाए फिलॉसफी नहीं जानते हैं देवता। भंडारे करके ना पूड़ी कचौड़ी शनि महाराज के खिला के स्वर्ग में पहुंच गए बस, और ज्यादा कुछ नहीं किए। कथा नहीं सुने हैं जो कि जानते हो फिलॉसफी क्या है। लोग बोलते देवता डरते क्यों है, इसलिए पुण्य करके पहुंच गए।
कृष्ण की भक्ति नहीं करते, भक्त नहीं है। भक्त गुणी होता है। दुर्वासा ऋषि ने योग बल से इतनी शक्ति थी कि अपनी अंतड़ियां बाहर निकाल के धो लेते थे, योग क्रिया करते थे, यमुना नदी के अंदर मधुवन में तपस्या करते थे, अंतड़ी बाहर निकालते, धोते, वॉश करते, फिर लगा लेते, इतनी शक्ति थी। लेकिन जब अम्बरीश के प्रति अपराध किया, सुदर्शन चक्र आया तो तीनों लोक में भागे, शिवलोक, नीचे के लोग, ऊपर के लोग, ब्रह्मलोक, विष्णुलोक, वैकुंठ धाम। भगवान ने कहा मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, भक्त मेरे हृदय में रहते हैं और मैं भक्तों के हृदय में रहता हूं, भक्त के पास जाओ, तुमने अपराध किया है। भक्त के पास आए, सुदर्शन चक्र के प्रति प्रार्थना करी अम्बरीश महाराज ने, सुदर्शन चक्र चला गया। लेकिन दुर्वासा ऋषि कहते हैं अपना आत्म साक्षात्कार ज्ञान प्रकट करते हुए, मैं योगी हूं, मैंने साठ हजार साल तपस्या करी है, सुदर्शन चक्र जैसे ही चला मैं भागा, लेकिन जब मैंने तुम पर क्रोध करके अपना त्रिशूल चलाया, तुम उसी स्थान पे खड़े रहे, रंच मात्र भी आगे पीछे नहीं हुए और ऐसे कर दिया। कोई बात नहीं, मार दो। मारोगे किसको? शरीर को। मैं कौन हूं? भक्त योग से, भक्ति योग सबसे ऊंचा है। ध्यान योग, ज्ञान योग, जितने भी योग हैं इन सबसे उत्तम है भक्ति योग। भक्ति योग में व्यक्ति उत्तम स्तर पे पहुंचता है और उत्तम स्तर पे जाने के लिए साधारण तरीका है हरि नाम जपना। हरि नाम जपो, शास्त्र अध्ययन करो, श्रवण करो, उत्तम भक्ति योग को प्राप्त करोगे। कृष्ण भगवान ने यही कहा, सारे ज्ञान देकर के अर्जुन को कहा, यथा इच्छा सी तथा कुरु, जैसी इच्छा है वैसा करो, तुम्हारी मर्जी है। तो नरसिंह भगवान जो थे उन्होंने हिरण्यकश्यप को पकड़ लिया और अपनी जंघा पे रखा। अब ब्रह्मा जी के बात को काट तो सकते नहीं है। उसने बोला था ना बाहर मरूंगा ना अंदर, तो कहां मारा? दहलीज पर, महल की। बोला ना ऊपर मरूंगा अंबर में ना पृथ्वी पे, तो कहां रखा? जंघा पे। बोला ना इंसान से मरूंगा ना जानवर से, तो नर हरि, नरसिंह रूप लेकर के भगवान आए। भगवान का नरसिंह का एक नाम है नर हरि, नर हरि रूप। वो कई भक्त जानते नहीं, गाते रहते हैं नर हरि रूपा, कभी पूछो तो पता नहीं। नर हरि रूपा कहते हैं, हरि तो कृष्ण है और नर इंसान है। हरि भी इंसान के रूप में जैसे सच्चिदानंद रूप है और नर रूप भी है, तो नर हरि क्यों बोलते हैं? जिस प्रकार से हरि पूरे ब्रह्मांड के सबसे उत्तम भगवान है, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, ऐसे ही सिंह पूरे जंगल का राजा होता है। इसीलिए सिंह की जगह अगर कुछ पर्यायवाची शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं तो हरि है, तो उसके जगह इस्तेमाल कर सकते हैं तो सिंह, सिंह की जगह हरि। इसीलिए नरसिंह को नरहरि भी कहते हैं, नरहरि रूपा।
तो भगवान ने उठाया और क्या किया, जंघा पे बिठाया। न सुबह था न शाम, संध्या के साढ़े चार पांच बजे का समय, संध्या वेला, जब सूर्य अस्त होने वाला होता है, न दिन है न रात। बोला न अस्त्र से मरूं न शस्त्र से मरूं। क्या किए, नाखून निकाल के ऐसे फाड़ दिए, ना अस्त्र से न शस्त्र से, नाखून से मार रहा है। बोला बारह महीने में से कभी ना मरूं। <laughs> बड़ा इंटेलिजेंट बुद्धि लगाया, लेकिन कृष्ण है, छोड़ते नहीं किसी को भी। भगवान ने एक और नया महीना बना दिया, पुरुषोत्तम मास, मल मास, तीन साल में एक बार आता है। बोले इसमें मारा, उठा करके यहां रखा और उसके बाद में मारना प्रारंभ किया। और मारा कैसे मारा, जब जैसे मारा भगवान ने फाड़ा उसको, तो सबसे पहले निकाल करके उसका खून ऐसे पिया। क्यों पिया खून? कहते हैं जब कोई मेहमान घर पे आए तो उसको जल पिलाना चाहिए, लेकिन ये मेहमान की खातिरदारी क्या करता, लड़ाई झगड़ा करने लगा। तो भगवान ने कहा तू पानी नहीं पिलाता तो कोई बात नहीं, मैं जूस पी लेता हूं। तो भगवान ने जूस पिया। फिर निकाल करके भगवान ने उसकी जो आंतें थी, अंतड़ियां, उसको निकाल के निकाला, गले में डाल लिया आपने। क्यों डाला? जब कोई वरिष्ठ भक्त घर आते हैं या भगवान का विग्रह का दर्शन करते हैं तो क्या पहनाते हैं? माला, हार पहनाते हैं। तो भगवान ने कहा तू तो पहना नहीं रहा पापी, लेकिन क्यों प्रहलाद का पिता है, तुझे मुक्त करना है तो तुझे मैं क्या कर लेता हूं, अपने गले में खुद ही हार डाल लेता हूं। हार कहां से आता? तो उन्होंने उठा करके अंतड़ियों का हार पहन लिया गले। फिर देखने लगे एक हृदय है, हृदय निकाल लिया और बॉल की तरह से खेल रहे हैं और फिर ऐसे पिचका के देख रहे हैं ऐसे करके। भगवान देख, क्यों देख रहे हैं? कह रहे हृदय जो स्थान है इसके अंदर मेरा श्याम सुंदर रूप बसाने के लिए हृदय बनाया है। और इसने पापी ने क्या बसा रखा था? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य, अहंकार। देख रहे भगवान चेकिंग कर रहे हैं, आज ऐसे मसल दूंगा, पीस दूंगा कि इसके अंदर कोई विकार ना बचे, कोई विकार ना बचे। एक विकार के कारण जन्म लेना पड़ा पृथ्वी पर, अब कोई विकार नहीं छोड़ूंगा। ऐसे पीस रहे भगवान, हाँ पूरा फाड़ रहे। और जब मारा, वही हिरण्यकश्यप को उठाकर के भगवान ने देखा कि कोई काम क्रोध नहीं बचना चाहिए इसके हृदय में, ये स्थान मेरे रहने के लिए था, पापी ने किसको बिठा लिया? हम भी वैसे ही हैं, हृदय मिला है कृष्ण को बिठाने के लिए, और हम बिठाते किसको? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य।
काम का मतलब क्या होता है? इच्छाएं। क्रोध का मतलब है गुस्सा। लोभ का मतलब है लालच। मोह का मतलब है ममता, आसक्ति। मद का मतलब है अहंकार, प्राइड। और मत्सर्य का मतलब है जलन, दूसरे से द्वेष। धर्म प्रोजित केतव निर्मत्सराणाम। धर्म वो करना चाहिए जहां निर्मत्सराणाम हो, मत्सरता ना रहे व्यक्ति के जीवन में, वो धर्म करना है। तो कृष्ण यहां पर सिखा रहे हैं किस प्रकार से भगवान ने अपना नरसिंह रूप में इस व्यक्ति का क्या किया, समाप्त कर दिया। और ब्रह्मा जी को भगवान कहते हैं वरदान देने से पहले सोच लिया करो, तुम ऐसे ऐसे वरदान देते हो, मुझे क्या कुछ नहीं करना पड़ता अवतार लेने के लिए। अगली बार जब अवतार किसी का हो, वरदान दो तो सोच समझ के देना। कृष्ण है सूर्य सम, माया है अंधकार, जहां नहीं कृष्ण ताहे मायार अधिकार। कृष्ण सूर्य के समान है और जहां सूर्य नहीं है वहां क्या है? क्या है? जहां कृष्ण नहीं वहां अंधकार है। कितने भी पूजा पाठ कर लेना, श्लोक बोल लेना, कृष्ण प्रेम नहीं है वहां अंधकार है। जहां नहीं कृष्ण तहां माया रे अधिकार, वहां माया का अधिकार है। इसीलिए भक्त कैसे होते हैं? हमेशा भगवान का चिंतन करते हैं। प्रेमांजन छुरिता भक्ति विलोचनेना संतम सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति यम श्याम सुंदर अचिंतय गुण स्वरूपम गोविंदम आदि पुरुषम तम अहम भजामि। ब्रह्मा जी कहते हैं हृदय में श्याम सुंदर रूप का दर्शन होता है। नरसिंह भगवान प्रकट हुए और होकर के सभी देवी देवता घबरा रहे हैं, इतना उग्र रूप है, अभी इंद्र को फाड़ डालेंगे, वरुण को फाड़ डालेंगे। लक्ष्मी जी अपनी पत्नी डर रही है, मैं नहीं जाऊंगी पास में, उग्र रूप है। प्रहलाद को बोलते तुम जाओ। होता है ना कभी कभी जब डर लग रहा होता है तो कहते तुम आगे बढ़ो हम पीछे हैं, और जब आदमी पलट के देखता है तो पीछे वाले गायब हो जाते हैं। कह रहे हमने कहा था तुम आगे बढ़ो, हम पीछे हैं, बहुत पीछे हैं। तो आगे बढ़ा दिया प्रहलाद को। लेकिन प्रहलाद को डर लगा क्या? उनको वात्सल्यता लगी। और भगवान नरसिंह भी जो उग्र थे, जो खून पी रहे थे, प्रहलाद को उठा लिया और गोदी में बिठाया। और जैसे गाय ममत्व में, वात्सल्यता में अपने पुत्र को चाटती है, ऐसे नरसिंह भगवान ने अपनी जिह्वा से प्रहलाद को चाटना प्रारंभ किया। भगवान ने जैसे ही चाटा, पूरा का पूरा उसका जो भगवान का उग्र रूप था वो शांत हो गया। तब देवी देवताओं ने देखा, शिवजी ने देखा, ब्रह्मा ने देखा, सभी देख रहे हैं, अरे प्रभु शांत हो गए, चलो आराधना करते हैं। तो आराधना करने के लिए आए। नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दाहिने। नमस्ते
प्रहलाद लाद दायने
नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दाहिने।
प्रहलाद लाद दायने
किसकी प्रार्थना कर रहे हैं? नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दाहिने। प्रहलाद को आनंद देने के लिए प्रभु आपने अपना नरसिंह रूप लिया है। नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दाहिने।
नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दायने
हिरण्याकाशे पूर्वक्ष हिरण्या
हिरण्यकशिपुवक्षा
शिलाटंकान खालाए।
शिलाटङ्कानफलाय
हिरण्यकश्यप नामक राक्षस को मारने के लिए जब भगवान ने अपने नाखून लगाए तो उसको ऐसा लग रहा है शिला टंक, जैसे एक शिला पर जोर से आवाज होती है, टंकार होती है, ऐसे भगवान के नाखून उसकी छाती पर टकरा रहे हैं, वक्षस्थल फाड़ दिया। हिरण्य काशे पूर्वक्ष शिला टंकान खालाए। हिरण्य काशे पूर्वक्ष शिला टंक
हिरण्यकशिपुर्वक्षा शिलाटङ्कानफलाय
हितो नरसिंहा परतो नरसिंहो, हितो नरसिंहा
परतो नरसिंह
हितो नरसिंह परतो नरसिंहो, हितो नरसिंहा
परतो नरसिंह
यतो यतो यामि ततो नरसिंह, यतो यतो यामि ततो हाँ यतो यतो यामि ततो नरसिंह।
नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह
इतो नरसिंहा, इधर भी नरसिंह दिखते हैं प्रहलाद को, ततो नरसिंहा परतो नरसिंहा, जहां जाते हैं इधर भी उधर भी भगवान का दर्शन है। यतो यतो यामी, जहां जहां जाते हैं ततो नरसिंहा, वहीं भगवान का दर्शन होता है। ये नहीं कि मंदिर में भगवान और घर में शैतान, ऐसा नहीं, मंदिर में भी भगवान, घर में भी भगवान। इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा, इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा, यतो यतो यामि ततो
यतो यतो यामि ततो नरसिंह।
बाहिर्नसिंहा हृदये नरसिंहा,
बाहे नरसिंह हृदय नरसिंह।
बाहिर्नसिंहा हृदये नरसिंहा,
बाहे नरसिंह हृदय नरसिंह।
नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे,
नरसिंह शरणं प्रपदे।
नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे, नरसिंहमदिं शरण।
शरणं प्रपदे।
बाहिर नरसिंहा, इस शरीर के बाहर देखता हूं तो कौन है? नरसिंह, केशव, भगवान कृष्ण। अंतर जब देखता हूं बाहिर नरसिंहा, भगवान बाहर भी हैं, हृदय नरसिंहा, और हृदय के अंदर भी कौन दिखाई दे रहे हैं? नरसिंहा। और ऐसे नरसिंहों को क्या करता हूं? प्रणाम करता हूं। बहिर्नरसिंहा हृदय नरसिंह,
बाहे नरसिंह हृदय नरसिंह।
बाहिर्नरसिंहा हृदय नरसिंह,
बाहे नरसिंह हृदय नरसिंह।
नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे,
नरसिंह मदे शरणं प्रपदे।
नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे।
नरसिंह मदे शरणं प्रपदे।
तव कर कमलवरे नखा अद्भुत श्रृंगा, दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगाम, केशव धृता नर हरि रूपा, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। तव कर कमल वरे नखाम अद्भुत श्रृंगाम, दलिता हिरण्यकशिपु तानुभृंगा, केशव धृता नर हरि रूपा, जय जगदीश हरे,
जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे।
तव कर कमल वरे, भगवान के कर कमल कैसे हैं? तव कर कमल वरे, कमल के समान कोमल भगवान के कमल पंकज नात्राय, कमल पंकज मालिने, कमल के समान भगवान का शरीर है। लेकिन यहाँ कैसे हैं? नखम अद्भुत श्रृंगम, नाखून बड़े ऐसे सुंदर निकल आए हैं भगवान के, और उससे क्या कर रहे हैं? दलिता हिरण्यकश्यपु तनु भृंगम, हिरण्यकश्यप को ऐसे मार दिया जैसे एक तितली को एक बरैया को, एक बर को कोई व्यक्ति मसल देता है ना, ऐसे मसल दिया भगवान ने। हिरण्यकश्यप को कैसे मसल दिया? बर के समान। केशव धृता, केशव भगवान कृष्ण ने धृता रखा, कौन सा रूप? नरहरि रूपा, नरसिंह का रूप रखा। ऐसे भगवान जगदीश को हम क्या करते हैं? जय जयकार करते हैं। तव कर कमल वरे नखाम अद्भुत श्रृंगाम दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगाम केशव धृता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। बोलो बोलो बोलो।
तव कर कमल वरे नखा अद्भुत श्रृंगा दरिता हिरण्यकशिपु तनु भृंगा केशवधृता नर हरि रूपा जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा
कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा
कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Rama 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 Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Jai Narasimha
Hare Hare Rama Rama Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare
Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Rama Rama Ram Hare Hare.
हाँ जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय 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 नरसिंहा देव।
हाँ जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
प्रहलादे से जय पद्मा मुख पद्मा भृंगा, प्रहलादे से जय पद्मा मुख पद्मा।
भृंगा।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram
Rama Rama Hare Hare.
Shri Narasimha जय नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
Shri Narasimha जय नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
प्रहलादे से जय पद्मा मुख पद्मा भृंगा, प्रहलादे से जय पद्मा मुख पद्मा
भृंगा।
नरसिंहा श्री नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय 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 Narasimha dev.
जय श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय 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 नरसिंह।
श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय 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 नरसिंहा।
बोलो श्री नरसिंह भगवान की, भक्त शिरोमणि प्रहलाद महाराज की, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की।
जय। जय।
हरे कृष्ण। तो यहाँ पर एक अंतिम श्लोक, इसके साथ ही आज का ये प्रसंग हम यहाँ पूर्ण करेंगे। नरसिंह भगवान के इस रूप को देख करके ब्रह्मा जी एक स्तुति गाते हैं, आप सबके लिए जानने योग्य है। श्री ब्रह्मवाच, ब्रह्मा जी बोलते हैं, न तो अस्मिनंताया दुरंतया शाक्तये विचित्र वीर्याया पवित्र कर्मणे विश्वस्य सर्गा स्थितः संयम गुणे स्वलीलाय संधते आव्य आत्मने। श्री ब्रह्मवाच, ब्रह्मा जी ने ये सब लीला देख के कहा, प्रभु आप अनंत हैं। आप कैसे हैं? अनंत। जिनका अंत नहीं होता है वो कौन है? सृष्टि के अंत हो जाने पे भी जिनका अंत नहीं होता है वो कौन है? अनंत कृष्ण। केशव धृता, कृष्ण ने ही सारे रूप रखे हैं। लोग बोलते हैं विष्णु से कृष्ण आए कि कृष्ण से विष्णु, तो कृष्ण से सब कुछ आया। और कोई भी आपके पराक्रम और अद्भुत प्रभाव का अनुमान नहीं लगा सकता कि आप कितने शक्तिशाली हैं, कोई अनुमान भी नहीं लगा सकता है। आपका कर्म माया द्वारा दूषित नहीं होता है, क्योंकि आप माया को भी जीत लेते हैं, इसलिए आपका नाम है मायापति। माया को भी जीत लेते हैं, उसका भी पालन करते हैं। आप भौतिक गुणों से सहज ही ब्रह्मांड का सृजन, पालन और विनाश करते हैं, लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद भी आप अव्यय, अलग रहते हैं, जो हमने चतुश्लोकी भागवत में भी चर्चा की। अतएव हे कृष्ण, ब्रह्मा जी कहते हैं मैं आपको क्या करता हूं? सादर नमस्कार करता हूं। तो आप सभी सादर नमस्कार करिए भगवान को। बोलो श्री श्री राधा श्याम सुंदर भगवान की जय, श्री नरसिंह भगवान की, प्रहलाद महाराज की, श्रील प्रभुपाद की, श्रीमद् भागवत पुराण ज्ञान यज्ञ की। हरे कृष्णा।